Hello learners, class ninth science Maharashtra state board से चैप्टर नंबर टू शुरू करने जा रहा हूं, जिसका नाम है work and energy. इसमें आप work के बारे में सीखते हो, पॉजिटिव, निगेटिव, जीरो work और बहुत सारी चीजें, energy से रिलेटेड सारी बातें, फोर्स, आपका law of conservation of energy क्या होता है, पावर क्या होता है, free fall क्या होता है और टाइप्स ऑफ energy क्या होता है। लर्नर्स, इस पूरे चीजों को हम इस चैप्टर में हर एक चीज जो लिखा हुआ है वन शॉट में कवर करने वाले हैं। आपको नोट्स भी मिलेगा और साथ ही साथ 25 क्वेश्चन पूछने वाला हूं आपके अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने के लिए, तो उनका आंसर नीचे कमेंट्स में जरूर देना। My name is Shubham Jha, an educator by choice, a certified memory coach and a creative learner, and हाँ, तुम सबका प्यारा भाई। लर्नर्स, इस चैप्टर के अलावा बाकी सारे चैप्टर्स भी मैंने इस चैनल पे एक बार ऑलरेडी कवर कर लिया है और ये दोबारा मैं वन शॉट सीरीज में कवर कर रहा हूँ। तो अगर आपको कोई भी चैप्टर देखना हो तो आप सिंपली चैप्टर का नाम आगे Shubham Jha लिख करके सर्च कर लेना, आपको मेरा वीडियो मिल जाएगा। अब इस चैप्टर की अगर मैं बात करूं तो टेक्स्ट बुक में सबसे पहले ये डब्बा होता है। उस डब्बे में आप देखोगे लिखा हुआ है work, energy, mechanical energy, law of conservation of energy and free fall. तो ये वो सारी चीजें हैं जो आप इस पर्टिकुलर चैप्टर में पढ़ोगे। तो सबसे पहले हम work से रिलेटेड कुछ बातें करेंगे, फिर energy, फिर Mechanical Energy मतलब potential energy and kinetic energy, law of conservation of energy, free fall और लास्ट में एक और छोटा सा सब टॉपिक है that is power, कि पावर क्या होता है। इसी वीडियो में इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी करते जाएंगे, तो पूरा देखिएगा। भैया इसके नोट्स कहाँ मिलेंगे, तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे अपलोडेड है, आ, आप ज्वाइन कर लीजिए, link is in the description. या फिर या फिर या फिर सिंपली क्लास नाइन शुभम सर्च कर लेना, या फिर एक और, या फिर ये है कि आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा इजी लर्निंग का प्ले स्टोर से, ऐसा कुछ दिखेगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है। और वहां पे आप जाइएगा, कहां पे, ये ऊपर वाले सेक्शन में जाइएगा, ये वाला, ठीक है। यहां पे जाने का देख ऐसा साइड मेन्यू ओपन हो जाएगा। उस साइड मेन्यू में आपको क्या करना है लर्नर्स, आपको जाना है फ्री मटेरियल्स में, क्लास नाइन वाले फोल्डर में जाइएगा, बहुत अरेंज्ड फॉर्मेट में नोट्स को अपलोड कर दिया है, तो जाके ले लीजिएगा। अब आगे बढ़ता हूं और पहली बात के बारे में बात करता हूं कि आपके टेक्स्ट बुक में ना स्टार्टिंग में एक ऐसा फोटो दिया हुआ है, उधर लिखा है वेरियस एक्टिविटी। अब ध्यान से देखो, ये लड़की यहाँ पे बैठ के पढ़ाई कर रही है, ये लड़का यहाँ पे टप्पा टप्पा खेल रहा है बॉल से, ये लड़की ओहो मिकी माउस देख रही है शायद, और ये आदमी कुछ बोझा उठा करके काम कर रहा है। आपको कुछ नहीं करना है यहाँ पे, बस ऑब्जर्व करना है, इसको बहुत ध्यान से देखना है। अगर आपने बहुत ध्यान से देखा है तो एक एक केस को थोड़ा मेरे टाइप के फोटो से देखते हैं। एग्जाम्पल के लिए एक लड़की बैठ करके पढ़ाई कर रही थी। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि क्या वो लड़की जब पढ़ाई कर रही थी तो वो किसी प्रकार का काम कर रही है? अब आप बोलोगे हाँ भैया काम तो कर ही रही है, पर जो दीदी है, जो दीदी है वो मेंटल work कर रही है। वो कैसा काम कर रही है? वो मेंटल work कर रही है, दिमाग लगाने वाला काम कर रही है, पढ़ाई वढ़ाई कर रही है, तो काम तो कर रही है बट मेंटल work कर रही है, ठीक है। अच्छा, ये लड़का जो टप्पा टप्पा खेल रहा था उसको मैंने बोला कि भाई फुटबॉल खेल ले, टप्पा टप्पा क्या खेल रहा है, तो वो फुटबॉल खेल रहा है। अब जब वो फुटबॉल खेल रहा है तो वो दौड़ भी रहा है, ठीक है, तो शायद वो मेंटल work तो कर ही रहा होगा कि बॉल कहाँ है नहीं है वगैरह वगैरह, लेकिन वो साथ ही साथ कुछ फिजिकल work भी कर रहा है, मैं राइट, वो कुछ फिजिकल work भी कर रहा है। और हम क्या पढ़ रहे हैं, हम तो फिजिक्स पढ़ रहे हैं, तो हमें तो फिजिकल work को लेना देना ना, मेंटल work पे इतना नहीं है। अब यहाँ पे देखो भाई, वो दीदी जो देख रही थी उनका दोस्त भी आ गया, छोटा भाई भी आ गया, तो दोनों मिलके मिक्की माउस देख रहे हैं।
अगेन ये बैठ करके देखना इज अ मेंटल work, आप समझ रहे हो, ये क्या हो जाएगा, एक प्रकार का मेंटल Work हो जाएगा। और ये घोड़ा देखो, तिगड़ुक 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 तिगड़ुक, घोड़ा दौड़ रहा है, तो घोड़ा क्या कर रहा है, फिजिकल Work कर रहा है। मैंने आपको क्या बोला था कि physics is all about physical work, तो आप फिजिक्स में Work डन तभी बोलोगे जहां जहां कोई फिजिकल Work हो रहा है। तो अब अगर मैं वापस आपको सारे फोटो पे लेके चलता हूं और मैं आपसे कहता हूं कि मुझे बताइए कि क्या यहां पे कोई प्रकार का Work हो रहा है, ट्रू या फॉल्स, तो आप बोलोगे नहीं भैया यहां नहीं हो रहा है। क्यों यहाँ पे? क्योंकि ये एक मेंटल Work है, मेंटल Work को कंसिडर नहीं करने वाले। इस कंडीशन में आप बोलोगे भैया यहाँ पे तो हो रहा है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे फिजिकल Work हो रहा है। भैया यहाँ पे नहीं हो रहा है, तो हम बोलेंगे क्योंकि यहाँ पे मेंटल Work है और यहाँ पे फिजिकल Work है, तो हम बोलेंगे यस Work डन हो रहा है। तो आपको आइडिया तो आ ही गया होगा कि Work डन क्या होता है। अब यहाँ पे दो अलग-अलग दिखा है, एक मेंटल Work दिखा और एक फिजिकल Work दिखा। ध्यान से देखना, जनरली एनी मेंटल और फिजिकल एक्टिविटी, ऐसा कोई भी अगर आप मेंटल या फिर फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हो ना, तो उसको हम Work बोलते हैं, काम बोलते हैं। When we walk, run, energy in our body is used to do the necessary work. अब जब मैं दौड़ूंगा, मैं चलूंगा या फिर मैं कुछ भी करूंगा, तो मेरे शरीर में जो energy स्टोर्ड है वो energy काम करने के लिए यूटिलाइज होती है। We can say that girl who is studying, जो एक लड़की पढ़ाई कर रही है, यहाँ पे दीदी पढ़ाई कर रही है, she is working और परफॉर्मिंग Work, वो कुछ काम कर रही है, लेकिन वो तो एक मेंटल Work है, लेकिन ये घोड़ा जो दौड़ रहा है ये फिजिकल Work कर रहा है। इन फिजिक्स, अगर मैं फिजिक्स की बात करूं, we deal with physical work. हम फिजिक्स में किससे काम करते हैं? हम फिजिकल Work को लेकर के कंसर्न होते हैं, और work has a special meaning in physics. Physics में Work का मतलब क्या भैया? फिजिकल Work तो है ही है, लेकिन कैसे? तो हम बोलते हैं work is said to be done. हम तभी बोलेंगे कि कुछ काम हुआ है when a force is applied. जब क्या होगा, एक फोर्स अप्लाई होगा। फॉर एग्जांपल यहां पे ये लड़का जो है बॉल पे फोर्स अप्लाई कर रहा है। अरे खाली फोर्स अप्लाई होने से काम नहीं चलेगा। अब मैं दीवार पे जाके फोर्स अप्लाई करता हूं, दीवार मूव ही नहीं करेगा। दीवार समझ रहे हो ना, जैसे मान लो कि एक दीवार है, उसमें मैं फोर्स अप्लाई कर रहा हूं, दीवार मूव ही नहीं कर रहा है। अरे तो काय का Work हुआ? कोई Work नहीं हुआ वहां पे। अब आपने अगर फोर्स अप्लाई किया है किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर, तो उस ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट भी होना चाहिए। Causes the displacement of the object. जैसे कि ये लड़का जब बॉल पे फोर्स लगा रहा है मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, तो वहां पे क्या हो रहा है, बॉल डिस्प्लेस भी हो रहा है, बॉल आगे आगे भी जा रहा है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि फिजिक्स में Work डन का मतलब क्या है। तो लर्नर्स एग्जाम्पल लेते हैं एक और। एक पॉइंट ए है और यहाँ पे पॉइंट बी है। थोड़ा और आपको मैथमेटिकली थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूं कि आपको चीजें क्लियर हो जाए। तो एक पॉइंट ए है, एक पॉइंट बी है। पॉइंट ए पे और बी पे एक रास्ता है, मतलब एक रास्ता है दोनों के बीच में, और यहां पे हमारे पास एक बॉल है। अब इस बॉल पे अगर मुझे कुछ Work डन करना है तो कंडीशन नंबर एक क्या था भैया, फोर्स लगाइए इसके ऊपर। और कंडीशन नंबर टू क्या था कि फोर्स जो हम लगा रहे हैं वो इतना होना चाहिए कि इसका क्या हो जाए, इसका डिस्प्लेसमेंट हो जाए। वैसे डिस्प्लेसमेंट किस डायरेक्शन में होता है, जिस डायरेक्शन में फोर्स लगता है। तो अगर यहां पे फोर्स लगाएंगे तो ऊपर की तरफ बॉल नहीं जाएगा, उसी तरफ जाएगा। तो डायरेक्शन ऑफ अप्लाइड फोर्स में क्या हुआ, आपका डिस्प्लेसमेंट हुआ। जो आपका डायरेक्शन था अप्लाइड फोर्स का, जिस तरफ आपने फोर्स अप्लाई किया था, अब फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, आपको तो पता ही होगा, तो इस तरफ हमने फोर्स अप्लाई किया तो डिस्प्लेसमेंट भी इसी तरफ हुआ। डायरेक्शन ऑफ अप्लाइड फोर्स और डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट सेम था। अब थोड़ा सा यहाँ पे देखते हैं कि ये जो हमारी दीदी है, अब ये फुटबॉल खेल रही है और दीदी ने यहाँ से एक फोर्स लगाया बॉल पे, ढक करके किक मारा और बॉल आगे चला गया, राइट। तो जिस तरफ फोर्स लगाया उसी तरफ डिस्प्लेसमेंट होगा, तो मैं कहूंगा work डन हुआ है। तो डेफिनेशन वाइज कैसे लिखेंगे भैया एग्जाम में, तो work is the product of force and displacement. Product मतलब होता है मल्टीप्लीकेशन, तो work is the product of force and displacement किस तरफ, in the direction of force. जिस डायरेक्शन में आपका फोर्स लग रहा है उसी डायरेक्शन में आपका डिस्प्लेसमेंट होगा। तो थोड़ा सा लिखने की कोशिश करते हैं, work done is equal to force और डिस्प्लेसमेंट का प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लीकेशन। अगर work डन को मैं डब्ल्यू से लिखता हूं, फोर्स को एफ से लिखता हूं, डिस्प्लेसमेंट को एस से लिखता हूं, तो कुछ ऐसा दिखेगा। Work डन को डब्ल्यू लिखा, फोर्स को एफ लिखा और डिस्प्लेसमेंट आपको पता है ना एस लिखते हैं। Laws of Motion में मैंने आपको सिखाया था, नहीं देखा है तो जाके देख लेना, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब एक क्वेश्चन आपसे मैं पूछता हूँ, बड़ा प्यारा सा सुंदर सा न्यारा सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन ऐसा है कि a person reading a book is not doing any work because, क्यों? क्योंकि वहां पे फोर्स अप्लाई नहीं हो रहा है, क्योंकि वहां पे डिस्प्लेसमेंट जीरो है, अरे क्योंकि वहां पे फोर्स भी जीरो है, डिस्प्लेसमेंट भी जीरो है, मतलब दोनों कंडीशन वाला बात, या फिर कुछ भी नहीं हो रहा है, नन ऑफ दिस। वो कमेंट में आंसर बताइएगा, वन का आंसर आप कमेंट में बताइएगा, देखूंगा मैं कितने लोग सीरियसली पढ़ते हैं। देख दूसरा वाला question, work is said to be done only when applied force producer dash, क्या प्रोड्यूस करता है? डिस्प्लेसमेंट, चेंज इन कलर, रंग बदल जाता है, energy, नन ऑफ दिस। क्या इसका आंसर जरा कमेंट में बताइएगा। Work हैज टू फैक्टर, कौन सा कौन सा है? कमेंट में आंसर बताना है आप लोगों को, ठीक है, कमेंट में आंसर बताना है। एंड अगर यहां तक सारी चीजें क्लियर है तो you know you know you know basic understanding of the work is clear. आपको work का बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो चुका है आठ मिनट के अंदर। अब ये चैप्टर आपके लिए बहुत ज्यादा आसान होने वाला है as compare to anyone else जो कहीं और से पढ़ रहा होगा। आपको पता है आप चीजों को और ज्यादा आसान बना सकते हो। जिस तरीके से मैं पढ़ाता हूं उसी तरीके से आप हमारे पास आके सारे सब्जेक्ट पढ़ सकते हो। हमारे अलग-अलग बैचेस होते हैं, ठीक है। जैसे अभी हमारा एक VICTORY 2.0 BATCH चल रहा है जिसमें चंद्रशेखर सर इंग्लिश पढ़ा रहे हैं, योगेश सर मैथ्स पढ़ा रहे हैं, नीलिमा मैम सोशल स्टडी पढ़ा रही है इंग्लिश मीडियम को, कोमल दीक्षित मैम हिंदी पढ़ा रही है, कंपोजिट इंटायर दोनों, ठीक है। फरीन मैम सोशल स्टडी पढ़ा रही है मराठी में सेमी इंग्लिश मीडियम वालों को, और मराठी भी पढ़ा रही है दोनों को, इंग्लिश मीडियम और सेमी इंग्लिश मीडियम को, दोनों दोनों जो अलग अलग बुक्स होते हैं मुझे पता है, दोनों पढ़ाया जाता है। और मैं ऑब्वियसली साइंस एंड मैथ्स पढ़ाता हूँ, मुझे तो आप जानते ही हो, ठीक है। तो this batch is for English and semi English medium. आपको एक सरप्राइजिंग बात बताऊँ क्या? हेलो इधर आओ, हाँ, संस्कृत भी पढ़ाते हैं, इंटायर और कंपोजिट दोनों, और अलग से पैसा नहीं लेते, इसी में पढ़ाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा गोल क्या है? पढ़ाई को आसान बनाना, आपको बताइए, ठीक है। अब ये सारी जो हमारी टीम में और संस्कृत वाले सर भी, अब संस्कृत का यहाँ पे इसलिए फोटो नहीं रखा है क्योंकि आ, आ, संस्कृत सबको नहीं होता ना, कुछ ही लोगों को होता है, और हम संस्कृत के लिए अलग से पैसा भी नहीं लेते, ठीक है। तो ये जो है VICTORY 2.0, इसमें आपको पूरा साल का बैच है। जिस दिन आप ज्वाइन करोगे आपके नाइन्थ स्टैंडर्ड खत्म होने तक हम पढ़ाएंगे, सारे सब्जेक्ट इंक्लूडिंग संस्कृत भी जो मैं आपको बता रहा था। डेली लाइव क्लासेस होते हैं। बच्चे अक्सर बोलते हैं भैया जरा लाइव क्लासेस का टाइमिंग भी बता दे, तो हमारा लाइव क्लास एक होता है seven forty five P M.
to eight forty five P M, मतलब पौने नौ, ये पीएम मतलब शाम होता है बेटा, ठीक है। और दूसरा क्लास होता है हमारा nine P M to ten P M, मतलब वही शाम का बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो दो क्लासेस होते हैं डेली, ठीक है। फ्री टेस्ट सीरीज जिसमें आपको इंक्लूडेड मिलेगा, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं टेस्ट सीरीज में हमारे, और ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों टेस्ट सीरीज होता है, ठीक है। पर्सनल मेंटरशिप मैं आपको पर्सनली मेंटर करूंगा, हमारे बाकी सारे टीचर्स भी करेंगे। रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन होता है वन टू वन, जो आपके टीचर्स से डाउट क्लियर हो जाएंगे, और इसमें नोट्स भी इंक्लूडेड है पीडीएफ फॉर्मेट में। ये कैसे फॉर्मेट में है? ये आपका PDF format. I really hope कि आपको समझ आ गया होगा सारा फीचर्स। आप हमारे इस नंबर पे कॉल करके इंक्वायरी कर सकते हैं मुझसे या नीलिमा मैम आपसे कॉल पे बात कर लेंगे एंड आप एडमिशन ले सकते हो। हम हमारे बैच को मोबाइल में, पीसी में, टैबलेट में, आईपैड में, कहीं भी आपको देखना है आप यूज कर सकते हो। एक बार परचेस करोगे, बार बार नहीं करना है। आ, सारे टीचर ऑल बहुत एक्सपीरियंस्ड है, चौदह साल, पंद्रह साल, आठ साल के एक्सपीरियंस है मिनिमम। लाइव क्लासेस अगर एक बार खत्म हो जाती है, जैसे मान लो कि अभी ये लाइव चल रहा है, उसके बाद इसकी एचडी रिकॉर्डिंग भी रहेगी कि आप रिविजन पर्पज से बार बार देख सकते हो। I really hope कि समझ आ गया होगा। अब एक सवाल होता है कि भैया क्या ये यूट्यूब वाले वीडियोस होंगे? नहीं, मैंने आपको क्या कहा, सारे क्लासेस लाइव होंगे, तो पहली बात तो ये होंगे नहीं, पर क्लास कहाँ होगा? जूम पे होगा, गूगल मीट पे होगा, हमारे ऐप पे होगा। तो the answer is हमारे ऐप पे होगा। मोबाइल में कुछ ऐसा दिखेगा। अब ये जूम या गूगल मीट नहीं है, आपको पता है, राइट। तो हमारे ऐप पे कुछ ऐसा दिखेगा। यहाँ पे एक रेज हैंड का भी ऑप्शन है जिसमें आप टीचर से बात करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हो लाइव क्लास के बीच में, और आप लैपटॉप पे भी ज्वाइन करोगे, कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है। यहाँ पे भी रेज हैंड वगैरह सब चीजें होती हैं। तो I hope कि आपको सब समझ में आ गया। इनरोल करने के लिए आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो, या फिर डिस्क्रिप्शन में हमारे ऐप का लिंक होगा, वहां पे App Link पे जाके आप डायरेक्टली VICTORY 2.0 में इनरोल कर सकते हो। और अगर आप ये वीडियो बाद में देख रहे हो तो शायद आप जो रिलेवेंट बैच चालू होगी, आप कॉल करके इंक्वायरी कर लेना कि मैं किस बैच में एडमिशन लूँ, मुझे एडमिशन लेना है, and we will place you. कैसे किसी भी बैच में इनरोल करना है उसके लिए एक डिटेल्ड वीडियो मैंने बना दिया है, ठीक है। किसी भी बैच में कैसे ऐप से इनरोल करेंगे उसके लिए एक डिटेल्ड वीडियो बनाया गया, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। कोई भी बैच खरीदते हुए सही है, ठीक है। और अगली बात कि इसका प्राइस कितना है, तो इसका प्राइस वैसे दस हज़ार है, पर अगर आप ले लोगे तो फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट में आपको पाँच ही हज़ार में मिल जाएगा। इस नंबर पर कॉल करके आप इंक्वायरी भी कर सकते हो, eight five two seven five two nine triple one. या तो मैं उठाऊंगा या फिर हमारी को फाउंडर नीलिमा मैम उठाएंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। और भैया ये जो पाँच हज़ार रुपये, ये क्या पूरे साल का फीस है, एक महीने का फी है? क्योंकि आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो शायद, ठीक है। तो the answer is कि ये पूरे साल का फी है, तो शायद आप चार सौ पाँच सौ रुपये प्रति महीना देने वाले हो, बट इंस्टॉलमेंट का कोई ऑप्शन नहीं है, आपको वन टाइम पे करना है, ठीक है। और ये सारे सब्जेक्ट का पूरे साल का फी है। चलिए I hope कि क्लियर हो गया। ये मेरा नाम, ये मेरा ईमेल आईडी और ये मेरा नंबर, आप जाके डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जरूर एक्सप्लोर करना। और अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। लर्नर्स विक्ट्री बैच या फिर हमारे कोई भी नाइन्थ के बैच को जरूर ज्वाइन करना, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और you know इससे क्या होता है ना कि हम फ्री एजुकेशन को सपोर्ट कर पाते हैं। इसके अलावा फ्री एजुकेशन को अगर आप सपोर्ट करना चाहते हो, अगर आप एक ऐसे फैमिली से हो जहां पे आप थोड़ा पैसा डोनेट कर सकते हो, तो मैं डिस्क्रिप्शन में शायद, I don't know, I am sure about it और नॉट, एक फ्री एजुकेशन को सपोर्ट करने के लिए एक लिंक भी डाल दूंगा मैं रेजर पे का, जिस पे आप एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये, जो भी आपकी श्रद्धा हो उतना डोनेट कर सकते हैं। वैसे आप बैच में आ जाओगे तो वहाँ से जो पैसे जनरेट होते हैं उसी से हम ये यूट्यूब चैनल चलाते हैं, तो that will be really helpful. अगर वो लिंक रहेगा तो आप सोचना, एक बार चेक जरूर करना डिस्क्रिप्शन में। चलिए आगे बढ़ते हैं। एंड अब हम आगे बात करते हैं कि भैया आपने बहुत अच्छे से बताया, क्या बताया आपने कि भैया जो हमारा work डन होता है, ठीक है, वो होता है फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट, सही है, फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट। तो भैया आप थोड़ा ये भी बता दीजिए कि भैया ये फोर्स के बारे में, वैसे तो Laws of Motion में पढ़ा था बट फिर भी दो चार बातें कर लेते हैं कि फोर्स क्या होता है। फोर्स एक प्रकार का पुश होता है या फिर एक प्रकार का पुल होता है। फोर्स क्या होता है, एक बार एक प्रकार का पुश हो सकता है, धक्का देना या खींचना, पुल हो सकता है। फोर्स का फॉर्मूला क्या है, माँ है फोर्स का formula, M in M into A. अब यहाँ पे एम क्या है भैया, एम है मास, ए क्या है भैया, ए है एक्सेलरेशन। I hope कि आपको पता होगा। अच्छा, तो अगर मैं मास की बात करूं तो उसका एसआई यूनिट क्या होता है, केजी। एक्सेलरेशन की बात करूं तो क्या होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो ये क्या हो जाएगा, KG multiply by metre per second square, जिसको हम क्या बुलाते हैं, न्यूटन, जिसको हम क्या बुलाते हैं, न्यूटन, और एन से डिनोट करते हैं। सीजीएस यूनिट क्या होगा, ग्राम सेंटीमीटर सेकंड स्क्वायर या फिर डाइन। आप इतना मत याद रखना, आप न्यूटन एंड डाइन याद रखना, ठीक है। वैसे Laws of Motion में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था, यहां तो बस एक बार बता दिया। अब ये क्या है, फोर्स एक प्रकार का वेक्टर क्वांटिटी है, ये बात याद रखिएगा। फोर्स कैन बी डैश, इस सवाल का जवाब बताओ। पुश हो सकता है, पुल हो सकता है, दोनों हो सकता है, पुश या पुल या फिर कुछ नहीं। कमेंट में आंसर बताना है। एक बहुत प्यारा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा, आप देखो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। A body completes two round of a circular track of radius 100 metre. तो मान लो ये एक सर्कुलर ट्रैक है, इस सर्कुलर ट्रैक का जो रेडियस है that is 100 metre, are की वैल्यू रेडियस 100 मीटर है। द work डन इज, अब मान लो कि यहां से अगर एक आदमी ने शुरू किया, ठीक है, और यहां से घूम करके वापस यहाँ पे आया एक राउंड, फिर यहां से घूम करके वापस यहाँ पे आया दो राउंड। अब यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट जो हो जाएगा आपका वो हो जाएगा जीरो मीटर। वो अब फोर्स कुछ भी रहने दो, फोर्स एफ कुछ भी रहने दो, तो work डन का वैल्यू क्या हो जाएगा, work done is equal to force multiply by displacement. Force का वैल्यू कुछ भी होगा, डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा, तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा वो आप मुझे आंसर में बता देना, ठीक है। जस्ट एक्सप्लेनेशन के पर्पज से डाला, जो समझदार है वो समझ गए होंगे। अच्छा, समझदार लोगों से एक छोटी सी बात याद आई जो बता देता हूँ। अगर आप एक ऐसा बच्चे हो ना जो फाउंडेशन के लिए पढ़ना चाहता है, आगे जाके आईआईटी जेई नीट वगैरह देना चाहता है, तो we do have a foundation batch. आप ऐप पे जरूर चेक करना, उसका नाम है जिद्दी बैच। उसका प्राइस थोड़ा सा हाई है, पूरे साल का दस हज़ार रुपये, मगर उसके अंदर हम पूरा एनसीईआरटी कवर करते हैं, ठीक है, साइंस का। सैटरडे संडे उसके वीकेंड में क्लासेस होते हैं, one hour one and half hour का, और बहुत तगड़ा पढ़ाया जाता है उसमें, मैं खुद ही पढ़ाता हूँ, बहुत तगड़ा एनिमेशन के साथ पढ़ाया जाता है। And it is for sure ना कि अगर आप वो बैच ज्वाइन करते हो, अगर आप अफोर्ड कर सकते हो पूरे साल का दस हज़ार रुपये, ठीक है, और अगर आप वो बैच ज्वाइन करते हो तो there is a heavy chance कि इलेवन ट्वेल्थ में जब आप पढ़ने जाओगे तो चीज़ें आपके लिए बहुत आसान होंगी और आप बहुत आसानी से कोई भी एग्जाम को क्रैक कर सकते हो। लिंक इज इन the description, number पे कॉल करके भी बात कर सकते हो जो दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फोर्स आपको क्लियर है, बहुत बढ़िया। अब हम बात करते हैं अगला एसआई यूनिट के बारे में। तो भाई एसआई यूनिट क्या है, किसकी बात कर रहे हैं? एसआई यूनिट work डन की बात कर रहे हैं। तो work done is equal to force into displacement. अब मुझे बताओ फोर्स का क्या है, एफ एस, हमने ये लिखा था formula W is equal to F S. अब यहाँ पे फोर्स का होता है न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट का होता है मीटर एसआई यूनिट, और work डन को हम लेते हैं जूल में, ठीक है, किसमें लेते हैं, जूल में। तो एसआई यूनिट क्या हो गया वैसे work डन का, work डन का जूल है, तो हम लोग लिखेंगे SI unit of W is joule. अगर आप पूरा लिखोगे, ठीक है, अगर आप सिंबल लिखोगे तो दैट इज कैपिटल जे, और अगर आप पूरा नाम लिखोगे तो स्मॉल जे यू एल, ये बात याद रखना, पूरा नाम में आप जे कैपिटल नहीं लिखोगे, you will write small J, this is wrong, this is right, ठीक है। चलिए अब सवाल ये उठता है कि भैया एक जूल मतलब कितना। अब देखो कॉमन सेंस लगा के मुझे बताओ, कॉमन सेंस लगा के बताओ, यहाँ पे अगर आपको आंसर एक जूल चाहिए, ठीक है, ध्यान से देखना और समझना, यहाँ पे अगर आपको आंसर एक जूल चाहिए तो यहाँ पे क्या आंसर होना चाहिए, यहाँ पे भी एक होना चाहिए, यहाँ पे भी एक होना चाहिए, मल्टीप्लाई है तो वन इंटू वन ही तो वन आएगा ना। तो एक जूल मतलब क्या हो गया कि जब मैंने एक न्यूटन जितना फोर्स लगाया और मेरा एक मीटर जितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो मेरा जो आंसर आया वो मेरा कितना आया, एक जूल आया। अब इस बात को ना शब्दों में देखते हैं कि कैसे लिखेंगे हम। तो वन जूल का मतलब होता है फोर्स ऑफ वन न्यूटन, एक न्यूटन का फोर्स लगाया जो डिस्प्लेस कर रहा है एक ऑब्जेक्ट को एक मीटर से, एक न्यूटन का फोर्स किसी ऑब्जेक्ट को एक मीटर से डिस्प्लेस कर रहा है उस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में फोर्स है, तो जो अमाउंट ऑफ work डन हुआ है उसको मैं एक जूल बोलूंगा। सिंपल है। एक जूल मतलब क्या होगा, अभी अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, नीचे कमेंट में आंसर बताइएगा। अगला सीजीएस यूनिट सुनिए, ठीक है। सीजीएस यूनिट work डन का फॉर्मूला क्या था, work done equal to force into displacement. इसको लिखते कैसे, W is equal to F S. अब मुझे बताओ फोर्स का क्या है, डाइन है, टाइम का क्या होगा, ऑब्वियसली सॉरी डिस्प्लेसमेंट का क्या होगा, यहाँ पे सेंटीमीटर होगा, सीजीएस यूनिट की बात कर रहे हैं, मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पे क्या आएगा देखते हैं अब, ठीक है। तो यहाँ पे आता है अर्ग, क्या बोलते हैं इसको, अर्ग, ई आर जी, अर्ज नहीं, इसको अर्ग बोलते हैं, ठीक है। तो डाइन इंटू सेंटीमीटर। अभी आप ध्यान से देखिए कि सीजीएस यूनिट क्या है, अर्ज है। अब एक सवाल उठता है कि वन अर्ग कितना होगा, तो मुझे बताओ आप यहाँ पे अगर आपको वन अर्ग चाहिए तो अगेन क्या चाहिए, एक डाइन होना चाहिए यहाँ पे, मल्टीप्लाई बाय एक सेंटीमीटर, समझ गए ना आप। तो अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ तो एक अर्ग कितना होता है, एक फोर्स ऑफ वन डाइन, एक डाइन का फोर्स लग रहा है किसी एक ऑब्जेक्ट के ऊपर और वो उसको एक सेंटीमीटर से डिस्प्लेस कर रहा है, कहाँ पे, डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में फोर्स है उसी में, तो जो अमाउंट ऑफ work डन होगा उसको मैं एक अर्ग बोलूंगा। वेरी सिंपल, बहुत सिंपल है ये, ठीक है। एक अर्ग का क्या है आंसर आप मुझे नीचे आप कमेंट में बताइएगा, आपकी अंडरस्टैंडिंग समझ कितनी डेवलप हुई है ये मुझे इससे समझ में आता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और नेक्स्ट वाले टॉपिक पे चलते हैं, that is relationship between joule and erg, कि एक जूल मतलब कितना अर्ग होता है। अब ये इस टॉपिक को कुछ ऐसे समझना आप, जैसे हम क्या कहते हैं कि एक किलोमीटर का मतलब क्या होता है, हम कहते हैं कि भैया एक हजार मीटर होता है, या फिर हम कह देते हैं one ten raise to three metre होता है। उसी तरीके से अगर कोई तुमसे पूछता है कि एक जूल मतलब कितना अर्ग होता है, तो आप क्या आंसर बताओगे, तो वो हमें देखना है, तो हमें कन्वर्जन करना है। वी नो दैट कि एक न्यूटन मतलब ten raise to five dyne होता है, ये शायद आपको पता होगा, Laws of Motion में बताया गया है। उसके बाद आपको पता है कि एक मीटर मतलब ten raise to two centimetre होता है। इसका मतलब क्या है कि एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होता है, ये हम बोलने की बात कर रहे हैं। तो हंड्रेड को हम कैसे लिखते हैं, टेन रेस टू टू लिखते हैं। अब ये हमने क्यों लिखा है, क्योंकि हमें क्या करना है, देखो जूल क्या है, जूल है आपका और अर्ग, हमें दो चाहते हैं ना, तो जूल आपका एसआई है और अर्ग आपका सीजीएस है।
तो हमने यहाँ पे क्या किया है बेटा, मैं दूसरे कलर का पेन ले लेता हूँ। यहाँ पे हमने क्या किया है, एसआई वाला लिखा है दोनों का, और यहाँ पे हमने उसका सीजीएस वाला कन्वर्जन लिखा है कि हम ये चेंज कर पाए बाद में, ठीक है। अब देखो यहाँ पे work done is equal to force into displacement, कोई दिक्कत? Work डन अगर एक जूल है, फोर्स एक न्यूटन होगा और डिस्प्लेसमेंट एक मीटर होगा। अब ये जो हमने बात की ये क्या है बेटा, ये हमारा एसआई सिस्टम है। अब आप मुझे बताओ कि ये अगर मेरा एसआई सिस्टम है, ओके, और अगर मुझे एक न्यूटन को अगर सीजीएस में लिखना होगा तो मैं क्या लिखूंगा, न्यूटन क्या हो जाएगा, one newton is equal to ten raise to five dyne लिख दिया। एक मीटर मतलब क्या होता है, ten raise to two centimetre लिख दिया। तो एक जूल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे ten raise to five plus sorry multiply ten raise to two, तो ये क्या हो जाएगा टेन फाइव प्लस टू, तो ये क्या हो जाएगा टेन रेस टू सेवन, और यहाँ पे क्या हो जाएगा ऑग हो जाएगा, क्योंकि हम सीजीएस की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ten raise to seven dyne centimetre, ये क्या होता है, ऑग होता है। समझ में आया? कुल मिला के आपको जो बात याद रखनी है वो ये है कि एक जूल मतलब ten raise to seven erg होता है। कैसे होता है ये मैंने आपको बता दिया, कुछ नहीं है, अगर आपको नहीं समझा तो फिर से एक बार सुन लो। यहाँ तक तो हमने बस फॉर्मूला लिखा है, यहाँ पे उसको एसआई में लिखा है, और यहाँ पे एक न्यूटन के जगह पे हम ten raise to five dyne लिख रहे हैं, क्योंकि एक न्यूटन मतलब ten raise to five dyne होता है। एक मीटर के जगह टेन रेस टू टू लिख रहा है। बाकी एक लॉ है कि A raise to M multiply by A raise to N is equal to A raise to M plus N. तो यहाँ पे टेन रेस टू फाइव है multiply by ten raise to two है, तो ये क्या हो जाएगा ten raise to five plus two, तो टेन रेस टू सेवन आ गया हमारा। ये डाइन है और ये सेंटीमीटर है, तो डाइन सेंटीमीटर, डाइन सेंटीमीटर क्या होता है, पीछे मैंने आपको बताया था ऑग होता है, ओके सीजीएस में। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगर यहां तक क्लियर है तो अब ना मैं आपको ना एक थोड़ा सा एक्स्ट्रा नॉलेज देने वाला हूँ, थोड़ा कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी यहाँ पे आपको थोड़ा एक्स्ट्रा बताने वाला हूँ। अगर आप इसको समझते हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं भी समझते हो तो बस फॉर्मूला को याद रखना, क्योंकि वो फॉर्मूला हमारा न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए यूज करने वाले हैं हम अभी थोड़ी देर में। तो अगर ये समझते हो तो बहुत अच्छी बात, नहीं समझते हो तो फॉर्मूला याद रखने की कोशिश करना, ठीक है। वैसे बहुत ईजी है, तुम समझ जाओगे, मुझे पता है। अब देखो यहाँ पे एक चिंकी नाम की लड़की है, ये चिंकी नाम की लड़की ये गाड़ी को खींच रही है। अगर तुम ध्यान से देखोगे तो चिंकी नाम की लड़की जिस डायरेक्शन में फोर्स लगा रही है वो इस डायरेक्शन में है, बट बहुत नेचुरली तुम्हें यह पता होगा कि जो गाड़ी मूव करेगा फोर्स इस डायरेक्शन में, बट जो गाड़ी मूव करेगा वो इस डायरेक्शन में मूव करेगा, आगे की तरफ जाएगा रोड पे। सही बात है। अब अब तक हमने ये पढ़ा है कि भैया जो फोर्स होता है जब वो किसी चीज पर लगता है तो उसी के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट होता है। कायदे से इस गाड़ी को इस डायरेक्शन में जाना चाहिए था, राइट, कायदे से इस गाड़ी को इस डायरेक्शन में ही जाना चाहिए था, बट ये गाड़ी इस डायरेक्शन में ना जाकर के इस डायरेक्शन में जा रहा है, हॉरिजॉन्टली जा रहा है। इसके पीछे का कारण क्या है, आगे बढ़ने से पहले ही मैं आपको बता देता हूं कि देखो, आगे बढ़ने से पहले ही मैं आपको बता देता हूं कि फोर्स, जैसे मान लो कि अगर ये फोर्स है तो ये जो एक फोर्स है, इस फोर्स को मैं हॉरिजॉन्टल फोर्स बोलूंगा। क्या बोलूंगा इसका?
हॉरिजॉन्टल फोर्स। ध्यान से देखिएगा, अगर एक फोर्स इस तरीके से ऊपर की तरफ है, ठीक है, अब ये फोर्स ऐसे भी हो सकता है हॉरिजॉन्टल फोर्स, ठीक है, मतलब हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ऊपर की तरफ या एक नीचे की तरफ फोर्स है, तो उस फोर्स को मैं एक वर्टिकल फोर्स बुलाता हूं। क्या बुलाता हूं मैं? ये तो बहुत सिंपल सी बात है, लाइन जैसा वैसा फोर्स। लेकिन अब हॉरिजॉन्टल फोर्स और वर्टिकल फोर्स होगा तो मूवमेंट उसी तरफ होगा। अगर ये लड़की शायद नीचे ऐसे ऐसे खींच रही होती तो गाड़ी आगे आता, ऊपर की तरफ खींचती तो गाड़ी ऊपर चला जाता, बट एक इस तरीके से भी फोर्स होता है, ठीक है। अब ये ना कुछ एंगल बनाएगा, अगर इस सरफेस से देखें तो कुछ एंगल बनाएगा, अभी थोड़ा ज्यादा कम कुछ भी हो सकता है। तो ऐसे फोर्स को हम बोलते हैं इंक्लाइंड फोर्स। ये क्या है, इसका डायरेक्शन की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, तो दिस इज इंक्लाइंड फोर्स। अब एक इंक्लाइंड फोर्स जो होता है, फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे लेट से कि एक इंक्लाइंड फोर्स ले रहा हूँ, जैसे वो लड़की इस गाड़ी को खींच रही थी, तो एक इंक्लाइंड फोर्स का ना एक इस तरीके से मैं दूसरे कलर का पेन ले लेता हूँ, येलो कलर ले लेता हूँ। एक इंक्लाइंड फोर्स का, जैसे ये क्या है, एक इंक्लाइंड फोर्स है, ठीक है, एक इंक्लाइंड फोर्स है, तो इस इंक्लाइंड फोर्स का एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, तो ये वाला क्या है उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ये क्या है इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, और उसका एक इस तरीके से वर्टिकल कंपोनेंट होगा, ये क्या है इसका वर्टिकल कंपोनेंट, ओके। तो एक हो गया वर्टिकल कंपोनेंट, एक हो गया हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, एक इंक्लाइंड फोर्स का होता है। तो अब शायद आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, अब शायद आपको समझ में आ गया होगा कि इवन दो फोर्स इस तरफ लग रहा था इंक्लाइंड, फिर भी गाड़ी इस तरफ क्यों जा रही थी, बिकॉज ऑफ द जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट था उस पर्टिकुलर फोर्स का, उसके कारण गाड़ी जो थी वो इस तरफ के डायरेक्शन में जा रही थी। तो अब यही बात करते हैं कि फोर्स इधर लग रहा था लेकिन डिस्प्लेसमेंट जो एस है वो इस तरफ क्यों हो रहा था, बिकॉज ऑफ दिस कंपोनेंट जो मैंने डॉटेड लाइन से दिखाया, इसको हमने हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को अभी F1 बुला लिया है। अब सवाल ये उठता है कि भैया मुझे ना इस F1 की वैल्यू चाहिए, मुझे क्या चाहिए कि इस F1 की वैल्यू क्या होगी, ओके। तो रिलेशनशिप हमें निकालना पड़ेगा F और F1 के बीच में, तो हमें पता चल जाएगा कि F1 की वैल्यू क्या है। और इसके लिए हम उस डायग्राम को यहाँ पे कॉपी मारते हैं हमारे ब्लू बोर्ड पे, ये हमारा ब्लू बोर्ड है, <laughs> ठीक है। और अब देखो यहाँ पे फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है जो आपको दिख रहा है, डिस्प्लेसमेंट आपका इस डायरेक्शन में हो रहा है because of this particular horizontal component. ये क्या है हमारा horizontal component of that F force, और इसको नाम हमने क्या दिया, हमने इसको नाम दिया F1, ठीक है, हमने इसको नाम दिया हमारे अंडरस्टैंडिंग के लिए F1। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे कुछ तो एंगल बन रहा होगा, मैंने आपको बोला था लेट्स से कि ये जो एंगल बन रहा है that angle is theta, can you people see this, यहाँ पे एंगल थीटा बन रहा है। अब अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस तरीके से एक लाइन मारता हूँ 90 डिग्री पे, मैं एक यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक 90 डिग्री का लाइन बना रहा हूँ, जैसे हम ज्योमेट्री वगैरह में करता है, ठीक है। तो now this is like a right angle triangle, ये कैसा दिख रहा है मुझे, एक राइट एंगल ट्रायंगल जैसा दिख रहा है। अब ध्यान से सुनना, work done is equal to force into displacement. ये वाला फोर्स में हमने F1 क्यों लिया, क्योंकि इस वाले फोर्स के कारण मूव हो रहा है हमारा गाड़ी, तो हम ये वाला लेंगे। अब हमें इस F1 की वैल्यू चाहिए ना। अब देखो यहाँ पे देखो, आपने आगे पढ़ा है या नहीं पढ़ा है ट्रिग्नोमेट्री।
ट्रिग्नोमेट्री आपने पढ़ा है या नहीं पढ़ा है मुझे नहीं पता, लेकिन आप पढ़ोगे ये श्योर है, ठीक है। आपने पढ़ा है या नहीं पढ़ा मुझे नहीं पता, बट आप पढ़ोगे दैट इज फॉर श्योर। तो ट्रिग्नोमेट्री में आप कुछ ऐसी चीजें पढ़ोगे जैसे कि साइन थीटा, ठीक है, कॉस थीटा, टैन थीटा, ठीक है, फिर आप पढ़ोगे कॉसेक थीटा, फिर आप पढ़ोगे सेक थीटा, फिर आप पढ़ोगे कॉट थीटा, ऐसे बहुत सारी चीजें आप पढ़ने वाले हो किसमें, ट्रिग्नोमेट्री में। उसमें से अभी हम बात करते हैं कॉस थीटा की। तो अगर मैं कॉस वाला थीटा निकालूं, ये मेरा थीटा है ना, तो उसका अगर मैं कॉस का वैल्यू निकालने जाऊं तो कॉस का वैल्यू क्या होता है, कॉस का वैल्यू होता है बेस अपॉन हाइपोटेनस। अब एक राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर ध्यान से सुनो, जिस पे ट्रायंगल आपका खड़ा है, ये वाला, ये वाला पार्ट है ना, ये इसको ये हो गया आपका बेस, ओके। और हाइपोटेनस ये वाले लाइन को बोलते हैं जो दो साइड जहां पे 90 डिग्री के अपोजिट वाला, तो जैसे ये 90 डिग्री है तो उसके अपोजिट में ये साइड है ना, इसको हाइपोटेनस बुलाया जाता है राइट एंगल ट्रायंगल का, ठीक है। तो बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो मैं क्या करूंगा, बेस का मतलब क्या है, F1, देखो ये वाला क्या है आपका वैल्यू, ये F1 है ना, ये देखो लाइन, ये जो है आपका वो क्या है, F1 है, यहाँ पे लिखा हुआ है हमने। और आपका हाइपोटेनस क्या है, F है, F1 F, ठीक है। अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ cos theta is equal to F one upon F, ये वाला मैंने, ये वाला यहाँ से मैंने कॉपी मारा है बस, और कुछ नहीं किया, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, F1 की वैल्यू क्या निकलेगी यहाँ से, F1 is equal to, अगर मैं खाली F1 देखने जाऊं तो ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो F इंटू कॉस थीटा हो जाएगा, F multiply by cos theta, यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब मल्टीप्लाई है, ठीक है, F multiply by cos theta हो जाएगा वो। तो F1 की वैल्यू तो मुझे मिल गई। अब इस वाले फॉर्मूला को उठा के वहां पे कॉपी मारा मैंने, कॉपी मारा बस, ये वाला इक्वेशन जो हमारा था उसको कॉपी मारा, ठीक है, एज इट इज। अब मुझे यहाँ पे ये वाला जो मेरा F1 की वैल्यू है वो मैं उठा करके इसमें डाल दूंगा, ठीक है। तो मुझे बताओ कि W is equal to F one के जगह पे क्या मैं F cos theta लिख सकता हूं, तो मैं लिख देता हूं F cos theta, बाकी multiply by S S S it it S as it is, ठीक है, बाकी मल्टीप्लाई बाय एस, एस नहीं S S S S as it is. अब मैं इसको ही क्या थोड़ा ऐसे लिख सकता हूँ, एस को आगे ले लिया मैंने और ये कॉस थीटा उधर ले लिया, तो क्या मैं इसको सिंपल शब्दों में एफ एस कॉस थीटा लिख सकता हूँ? ऑब्वियसली लिख सकता हूँ, ये मेरा W का मतलब नॉर्मली वैल्यू है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ W is equal to F one के जगह पे मैंने ये एफ कॉस थीटा डाला हूँ, तो एफ कॉस थीटा लिख दिया मैंने, मल्टीप्लाई बाय एस, ये मैंने लिख दिया। अब आप मुझे बताओ, ठीक है, कि W is equal to, देखो यहाँ पे क्या है ना, मैंने मल्टीप्लाई का साइन हटा दिया, यहाँ भी मल्टीप्लाई है, यहाँ पे भी ये मल्टीप्लाई है, इसको हटा के मैं एफ एस कॉस थीटा लिख सकता हूँ, and this is my value, समझे, this is my value F S cos theta. तो ये आपका एक फॉर्मूला है work डन का, आप एक और फॉर्मूला यूज करोगे एफ एस कॉस थीटा, अगर कुछ एंगल मेंशन होगा तो, अगर कब कब यूज करोगे ये, अगर कुछ एंगल मेंशन होगा तो, वरना नहीं यूज करोगे। अब यहाँ पे तीन कंडीशंस होते हैं, तीनों कंडीशन को ध्यान से सुनना। केस नंबर वन, आपका फोर्स इस डायरेक्शन में है और आपका डिस्प्लेसमेंट भी इस डायरेक्शन में है। येलो वाला लाइन आपको बोल रहा है कि आपका जो फोर्स है वो इस डायरेक्शन में, और रेड वाला लाइन आपको कह रहा है कि आपका डिस्प्लेसमेंट भी। तो अब आप देखोगे कि जिस डायरेक्शन में फोर्स है उसी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है हॉरिजॉन्टली, ठीक है, उसी डायरेक्शन में हॉरिजॉन्टल है ये, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों के बीच में जो एंगल बन रहा होगा, यहाँ पे जो एंगल बन रहा होगा दोनों में, वो तो जीरो होगा, यहाँ पे थीटा का वैल्यू क्या होगा, जीरो। तो पहला कंडीशन थीटा का वैल्यू हम जीरो लेते हैं, तो कॉस थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, cos zero is equal to one. आपको ये सिखाया जाएगा, अभी के लिए आप लर्न कर लो। Cos zero is equal to one, formula में अगर आप देखो, अगर आप F W is equal to F S cos theta डालोगे, ठीक है, तो एफ एज इट इज रहने दो, एस एज इट इज रहने दो, कॉस थीटा के जगह पे आप डालोगे कॉस जीरो, तो ये हो जाएगा एफ एस कॉस जीरो मतलब होगा वन, तो आंसर क्या आएगा, एफ एस ही आएगा। मतलब पॉजिटिव है निगेटिव है, पॉजिटिव है, तो मैं कहूंगा कि भाई पॉजिटिव वर्क डन है। यहाँ पे मैं क्या बोलूंगा कि पॉजिटिव वर्क डन है, ठीक है। अब अगला वाला केस सुनो, केस नंबर टू। आपका जो फोर्स है वो मान लो कि एक तरफ है और डिस्प्लेसमेंट उसके 90 डिग्री पे है, मतलब सिंपल मान लो कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में जो एंगल है दैट इज 90 डिग्री। ऐसे केस में अगर आप W is equal to F S cos theta निकालने जाते हो तो आपका आता है F S as it is, cos 90 लिखोगे आप यहाँ पे, और कॉस 90 का जो वैल्यू आता है दैट इज जीरो, तो anything multiply by zero is zero, तो इस केस में आपका जीरो वर्क डन होगा। इसका वैल्यू जीरो क्यों आया समझे, जीरो वर्क डन होगा। अब आखिरी केस देखो कि आपका फोर्स शायद इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में और वर्क डन उस डायरेक्शन में हो रहा है। अगेन यहाँ पे जो एंगल है बेटा that is nothing but 180 degree, opposite है ना फोर्स और वो हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली अपोजिट डायरेक्शन में है, तो 180 डिग्री का एंगल, और यहाँ पे जो आपका वर्क डन होता है वो निगेटिव होता है कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट अलग डायरेक्शन में, तो वर्क डन इज निगेटिव। कैसे आया वो देखिए, कैसे आया वो देखिए ध्यान से, ये काफी कॉल आ रहे हैं, मैं क्या बोलूं, चलो कैसे आया वो देखते हैं एक बार। यहाँ पे work done is equal to F S cos theta, ठीक है, एफ एस एज इट इज लिखते हैं और कॉस के जगह लिखते हैं 180। अब कॉस 180 का वैल्यू जो आता है दैट इज माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा माइनस एफ एस, तो ये क्या हो गया निगेटिव आ गया। तो मैंने आपको साथ ही साथ ये भी बता दिया कि कैसे ये जो भी आ रहा है वो आ रहा है, पॉजिटिव निगेटिव एंड क्या। अब मैं आपको ना एक टेक्निक बताता हूं सिंपल सा, ठीक है। टेक्निक ऐसा है कि पॉजिटिव निगेटिव आपको एक तो ये याद ही रखना है कि आपको ये तो याद ही रखना है कि कॉस अगर जीरो होगा तो आंसर वन होगा, जीरो के बाद क्या आता है वन होता है। अगर कॉस मेरा 90 होगा, अगर कॉस मेरा 90 होगा तो मुझे बताओ 90 में क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो। और अगर कॉस मेरा 180 आ रहा है तो अब देखो आपका जो ये था वन वाला वैल्यू था वो तो खत्म हो चुका है, जीरो वाला वैल्यू खत्म हो चुका है, तो बचेगा क्या माइनस वन। तो ये टेक्निक मैंने आपको बताया जो आप याद रख सकते हो। दूसरा आपको एक चीज और मैं बता रहा हूँ यहाँ पे जो बहुत ध्यान से सुनना, it's very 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 important, and that is कि आपको क्या करना है, ये याद रखना है कि अगर मेरा फोर्स और ये दोनों डिस्प्ले सेम डायरेक्शन में होगा तो पॉजिटिव, अगर मेरा फोर्स इस तरफ है और डिस्प्लेसमेंट शायद इस तरफ हो रहा है या फिर 90 डिग्री बन रहा है तो जीरो। और अगर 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 90 डिग्री ऐसे भी बन सकता है, 90 डिग्री ऐसे नहीं, 90 डिग्री बन रहा है, पॉइंट ये है, और दोनों अगर अपोजिट डायरेक्शन में है तो निगेटिव, सिंपल ऐसे याद रखना है, ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन है, boys trying to push a wall, which type of work is done but the वो वॉल डिडंट मूव, अगर वॉल मूव ही नहीं हुआ तो क्या होगा? आप सोच के देखो, वॉल मूव ही नहीं हुआ तो डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। आंसर क्या आएगा आप सोच के बताना। तो यहाँ तक आपको मैंने ऑलमोस्ट Work किससे रिलेटेड सारी चीजें पढ़ा दी हैं जो आपके टेक्स्ट बुक में है, और मुझे 31 मिनट्स लग गए हैं, ठीक है। 31 मिनट्स मैंने आपको सब पढ़ा दिया। आप और डिटेल में पढ़ना चाहते हो और पर्सनली पढ़ना चाहते हो तो डेफिनेटली आपको BATCH ज्वाइन करना चाहिए। आप नाइन्थ में करिए या फिर टेंथ में आके हमारा BATCH ज्वाइन करिएगा, हम इतनी ही ईमानदारी से पढ़ाते हैं। अब हमें ना इसके बेसिस पे न्यूमेरिकल्स करने हैं। टाइप ए के कुछ न्यूमेरिकल्स है, जैसे जिसमें फॉर्मूला यूज होने वाला है W is equal to F S cos theta वाला। अब देखो W is equal to F into S भी आप यूज करोगे, लेकिन ये आप तब यूज करोगे जब कोई भी एंगल के बारे में जिक्र हुआ ही नहीं है। बट अगर आपको बोल दिया है कि फोर्स और एंगल, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में कुछ भी एंगल है तो आपको कॉस थीटा एक एक्स्ट्रा डालना पड़ेगा, ये बात याद रखना। अब यहाँ पे देखो थीटा क्या है, angle between force and displacement. ये आपको ऑलरेडी पता था कि ऐसे फोर्स था, इधर डिस्प्लेसमेंट हो रहा था, तो उन दोनों के बीच का एंगल है थीटा, ठीक है। अब पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ये एक solved example I think. Ravi has applied a force of 10 newton, 10 newton का फोर्स रवि ने अप्लाई किया और मूवमेंट जो हुआ एक किताब पे अप्लाई किया, एक बुक रखा हुआ है लेट से, और उस बुक पे रवि 10 न्यूटन का फोर्स अप्लाई करता है और बुक जो है 30 सेंटीमीटर से आगे चला जाता है। अब यहाँ पे सबसे पहली बात ध्यान से देखिए कि ये जो आपका 10 न्यूटन है, न्यूटन एक एसआई यूनिट है। यहाँ पे जो आपका 30 सेंटीमीटर है वो क्या है, वो आपका सीजीएस यूनिट है। आप अगर सम को सॉल्व कर रहे हो तो आपको या तो ये एसआई में है तो इसको भी एसआई में कन्वर्ट करना पड़ेगा, या फिर ये अगर सीजीएस में है तो इसको भी सीजीएस में कन्वर्ट करना पड़ेगा। पॉइंट क्या है, दोनों जो आपका गिवन है वो दोनों एसआई में होना चाहिए या फिर दोनों सीजीएस में होना चाहिए। ऐसा एक एसआई एक सीजीएस नहीं चलेगा। तो आप कुछ भी कर सकते हो, एएसआई है तो आप इसको भी एसआई बना लो। अब मुझे बताओ, ती सिंपल आपको मैं एक जुगाड़ भी बता देता हूं क्योंकि बाद में बच्चे लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं इसमें, ये किसी नोटबुक में लिख लेना। देखो अगर आपके पास मीटर होता और आपको अगर सेंटीमीटर करना होता तो आप क्या करते, आप करते मल्टीप्लाई बाय 100। देखो कैसे, एक मीटर मतलब कितना सेंटीमीटर, तो आप एक को मल्टीप्लाई करते हैं 100 से और आपका आंसर आता है 100 सेंटीमीटर। क्या ये गलत है कि एक मीटर मतलब 100 सेंटीमीटर? तो ये हो गया बड़े से छोटा। अब अगर आपको छोटे से बड़ा करना है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करना है उल्टा, तो आप क्या करोगे, इसका उल्टा, मल्टीप्लाई का उल्टा क्या होता है, डिवाइड बाय 100। समझ गए? तो अब आगे मैं बाद में बताऊंगा। How much is the work done by Ravi, हमसे ये सवाल पूछा जा रहा है। आपको समझ में आ गया होगा कि एक बुक है, रवि उस पर 10 न्यूटन का फोर्स अप्लाई कर रहा है, उसका डिस्प्लेसमेंट हो गया बुक का 30 सेंटीमीटर से, तो कितना फोर्स अप्लाई कर रहा है। अब आपको मैंने क्या बोला कि यहाँ पे क्या करोगे आप, सबसे पहले गिवन में force is equal to 10 newton, 10 newton का फोर्स है, ठीक है। थीटा का वैल्यू क्या दिया है, कुछ भी नहीं दिया थीटा का वैल्यू, तो हम जीरो कंसिडर करेंगे। कोई भी वैल्यू दिया है नहीं दिया, वैसे आप थीटा नहीं भी कंसिडर करोगे तो चलेगा इस क्वेश्चन में, ठीक है। आ, तो कॉस जीरो का वैल्यू क्या होता है, मैंने आपको बोला था जीरो के बाद क्या आता है वन, तो कॉस जीरो का वैल्यू वन आता है। जस्ट आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए बोला मैंने।
डिस्प्लेसमेंट क्या है, ये वाला हम नहीं भी लेंगे तो भी चलेगा इस क्वेश्चन में, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट क्या है हमारा 30 सेंटीमीटर। मैंने क्या बोला था, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, डिवाइड बाय 100। तो ये जीरो जीरो आपका कट हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, थ्री बाई टेन हो जाएगा। या फिर आप थर्टी डिवाइड बाई हंड्रेड भी रखोगे कोई दिक्कत नहीं, आगे मीटर लिख दो सेंटीमीटर के जगह। Work done is equal to force into displacement, formula आपको पता है, बट हम यहाँ पे एफ एस कॉस थीटा भी लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में एंगल के बारे में कुछ नहीं लिखा तो ये कंपोनेंट नहीं लोगे तो भी चलेगा। ओके, आगे बढ़ते हैं और अब यहाँ पे सीधे मैं आपको सॉल्यूशन लिख के दिखाता हूँ बिना इसके। तो work done is equal to F multiply by S. F की वैल्यू कितनी है 10, एस की वैल्यू कितनी है आपकी थर्टी डिवाइड बाय हंड्रेड। अब देखो ये एक जीरो कट एक जीरो कट, तो आंसर क्या आएगा थर्टी डिवाइड बाई टेन। आंसर क्या आएगा इसका थर्टी डिवाइड टेन वन जा टेन, टेन थ्री जा, तो three joule will be the answer, three joule will be the answer. अगर हम खाली एफ एस लेते हैं तो। अब इसको एफ एस कॉस थीटा लेके करके देखते हैं, तो देखो F S cos theta equal to F की वैल्यू टेन है, एस की वैल्यू क्या है थर्टी डिवाइड बाई हंड्रेड, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, सॉरी इसका वैल्यू क्या है थर्टी डिवाइड बाई हंड्रेड, और कॉस थीटा के जगह पे आ जाएगा कॉस जीरो, सही बात है, कॉस जीरो डिग्री। अब ये क्या आ जाएगा आपका टेन वन जा टेन, टेन टेन जा हंड्रेड, ठीक है। तो ये one into thirty divide by ten आ गया, मल्टीप्लाई बाय कॉस जीरो का वैल्यू क्या है वन, ये क्या आ जाएगा आपका thirty divide by ten, ten one जा टेन, टेन थ्री जा, तो again thirty joule, three joule sorry. कुछ भी आंसर अलग आया क्या आप देखो, फिर भी कुछ भी आंसर आया नहीं, आंसर थ्री जूल है, लास्ट में लिख देना तो work done is three joule. तो मैंने आपको दोनों अप्रोच इसलिए बताया है कि अगर एंगल रहेगा और नहीं रहेगा इसके बेसिस पे भी आप डिसाइड कर सकते हो, या फिर आप डायरेक्टली ये फॉर्मूला एक याद करो और इसके बेसिस पे भी सम आप सॉल्व कर सकते हो। It is very easy. अब आगे बढ़ते हैं दूसरे सम के तरफ। Praveen has applied a force of hundred newton on an object. Praveen नाम का एक बच्चा है जिसने एक हंड्रेड न्यूटन का फोर्स अप्लाई किया किसी ऑब्जेक्ट पे और उसने एक एंगल पे अप्लाई किया है सिक्सटी डिग्री। जब भी क्वेश्चन में एंगल हो तो आप फॉर्मूला जो लोगे वो आप लोगे एफ एस और आगे कॉस थीटा जरूर लगाओगे, ये बात याद रखिएगा। अब आप सोचोगे भैया कॉस सिक्सटी का वैल्यू तो मुझे नहीं पता, क्वेश्चन में दिया रहता है, ठीक है। The object get displaced in horizontal direction, object ऐसे डिस्प्लेस हुआ, शायद जो फोर्स लगा है वो ऐसे लगा है और वो सिक्सटी डिग्री पे लगा है, ठीक है। और जो work डन हुआ है दैट इज फोर हंड्रेड जूल, ये भी हमें दिया है, और हमें कॉस सिक्सटी का वैल्यू भी दिया रहेगा। What is the displacement of the object, हमें डिस्प्लेसमेंट ढूंढ के बताना है यहाँ पे। तो देखो अब कॉस सिक्सटी का वैल्यू हाफ दिया हुआ है, गिवन क्या क्या हमारे पास, फोर्स दिया हुआ है हंड्रेड न्यूटन, थीटा का वैल्यू सिक्सटी दिया है, कॉस सिक्सटी का वैल्यू भी हमें दिया हुआ है हाफ, और work डन हमें बताया गया है फोर हंड्रेड जूल, और डिस्प्लेसमेंट हमें ढूंढना है। फॉर्मूला कौन सा लगेगा, F S cos theta, already मैंने आपको बताया था। फॉर्मूला लिख दो, सॉल्यूशन क्या है, F S cos theta, formula as it is लिख दिया। अब हर चीज की वैल्यू दी है हमें, work डन की वैल्यू कितनी दी है, देखो भैया work डन की वैल्यू दी है फोर हंड्रेड जूल, लिख दिया, इक्वल टू फोर्स की वैल्यू कितनी दी है, हंड्रेड दी है। क्या एस की वैल्यू दी है, नहीं, वही तो हमें ढूंढना है, तो एस एज इट इज आ गया। मल्टीप्लाई बाय कॉस सिक्सटी की वैल्यू कितनी दी है, हाफ, कॉस थीटा के जगह क्या हो जाएगा, कॉस सिक्सटी हो जाएगा, और कॉस सिक्सटी की वैल्यू कितनी दी है हमें, हाफ, तो ये हमारा टोटल हो गया। अब 400 एज इट इज लिख दो, और यहाँ पे ये जो आपका डिवाइड में है उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो आप कुछ ऐसा समझना इसको, मैं इसको लिख के बताता हूँ आपको।
ये आपका 400 है, ठीक है, थोड़ा सा यहां से आ जाता है। देखो यहां पे क्या था आपका, हाफ था। ये जो टू है इधर क्या है, डिवाइड में, उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई में चला जाएगा, ठीक है। ये जो हंड्रेड है इधर मल्टीप्लाई में, इधर आएगा तो डिवाइड में आ जाएगा। बचेगा क्या, ये गया ये गया, तो S into one is equal to S. Four hundred into two क्या हो जाएगा, eight hundred divide by hundred equal to S. Hundred one जा हंड्रेड, हंड्रेड एट जा, तो एस इज इक्वल टू क्या आ गया, एट मीटर, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट है। क्लियर है? अब देखते हैं क्या आंसर यही आ रहा है, एट मीटर आ रहा है क्या आंसर? यस, आंसर एट मीटर है हमारा। समझे? वही चीज किया जो मैंने आपको भी बताया था, बस एनिमेशन के साथ किया। सिंपल क्वेश्चन है, इसको प्रैक्टिस जरूर करना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपको सेल्फ प्रैक्टिस के लिए दे रहा हूं क्योंकि एग्जैक्टली ऐसा ही है, कुछ नया नहीं है। क्वेश्चन देखो क्या है, रिमेनिंग जो भी सम है वो सारे क्वेश्चन है, ठीक है। <laughs> ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर यहां तक सारी चीजें अगर समझ में आ गई है तो दोनों तरीके मैंने आपको बता दिया सम करने का, और Work वाला जो पूरा कॉन्सेप्ट है, पूरा का पूरा Work वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे खत्म होता है। इस रिकॉर्डिंग को करने में मुझे थर्टी एट टू फोर्टी मिनट्स लगभग लग गया है। पूरा Work वाला कॉन्सेप्ट मैंने आपको सिखा दिया है। अब जो हम कॉन्सेप्ट आगे पढ़ने वाले हैं दैट इज energy वाला। अब energy वाली चीजों को समझना कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। हम energy पढ़ने वाले हैं, हम टाइप्स ऑफ energy पढ़ने वाले हैं, हम काइनेटिक एंड potential energy पढ़ने वाले हैं। अब ये जो काइनेटिक एंड potential energy है, इसी को हम Mechanical Energy बोल के पढ़ते हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं, Mechanical Energy बोल के पढ़ते हैं। तो जो आपका energy वाला टॉपिक था, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूं अगर आपको इनकेस दिखेगा तो। ओके, कैन यू पीपल सी? यहाँ पे Introduction में हमने देखा था कि हम Work पढ़ चुके हैं, अब energy पे फोकस करेंगे और Mechanical Energy, तो ये दो पॉइंट्स अभी पढ़ेंगे हम, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ता हूं मैं। ओके, आगे बढ़ता हूं, energy वाले टॉपिक पे आ जाते हैं एंड, uh, आगे बढ़ते हैं, सीधे पढ़ते हैं, ठीक है। देखो क्या है भाई, energy का मतलब क्या होता है, एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लो कि एक आदमी है जो वजन उठा रहा है, आप क्या कहोगे कि भाई स्ट्रांग आदमी है, बहुत काम कर सकता है, ज्यादा energy होगा, strong person has more energy. इसका मतलब इसके पास ज्यादा कैपेसिटी है काम करने की, ज्यादा energy है तो ज्यादा कैपेसिटी है, कैपेसिटी टू डू Work, ठीक है, सिंपल है। अच्छा, दूसरा ले लेते हैं, एक लेजी आदमी है, तो लेजी आदमी के पास कम energy होता है, हम कहते हैं कि इसके पास लेस कैपेसिटी टू Work है, मतलब ये ज्यादा काम नहीं कर सकता। क्या मैं फिर ऐसा कह सकता हूं कि energy का मतलब होगा इन दोनों एग्जांपल से, स्ट्रॉन्ग और लेजी आदमी को देख करके, the capacity of a body to perform work is called as energy. अब ज्यादा energy है तो ज्यादा काम कर पाएगा, कम energy है तो कम काम कर पाएगा, मतलब energy और काम कुछ तो संबंध है। तो क्या मैं कह सकता हूं कि energy का मतलब होता है capacity of a body to perform work is called as energy. Energy का मतलब क्या होता है, capacity of a body to perform work. अब ध्यान से सुनना, कितने प्रकार के energy हो सकते हैं। Energy का मतलब क्या है, capacity of a body to perform work. अब कितने प्रकार के energy हो सकते हैं, तो हमारे पास हीट energy है। इस हीट energy को एक और नाम से बुलाया जाता है मार्केट में, वो नाम भी बता देता हूँ। हीट energy को प्यार से थर्मल energy भी बुलाया जाता है।
ये बात याद रखिएगा। Heat energy is also called as thermal energy. हमारे पास और energy का टाइप क्या है, विंड energy है हमारे पास, ठीक है। We have another example, sound एक प्रकार का energy है। We have another example, electricity, electrical energy is also energy, right. We have another energy, a type of energy, light energy, light is also type of energy. We have nuclear energy, atomic energy, nuclear energy, and बहुत सारे प्रकार के energy है, हमने देख लिया, राइट। वी अभी अभी हमने क्या बोला, हीट energy है। मैंने आपको बताया कि हीट energy को और किस नाम से बुलाते हैं, तो हीट energy को और थर्मल energy बुलाते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया कि और कौन सा energy हो सकता है, विंड energy हो सकता है। मैंने आपको बोला कि और कौन सा energy हो सकता है, साउंड energy हो सकता है। मैंने आपको बताया और कौन सा energy हो सकता है, इलेक्ट्रिकल energy हो सकता है। मैंने आपको बताया लाइट energy हो सकता है, न्यूक्लियर energy हो सकता है, और बहुत सारे energy हो सकते हैं, ठीक है, बहुत सारे energy हो सकते हैं। तो कुल मिला के हम energy के बारे में पढ़ने वाले हैं, और energy से रिलेटेड छोटा सा प्यारा सा क्वेश्चन है, that's the capacity to do work, मतलब energy क्या है, <laughs> that's the capacity to do work. Answer नीचे कमेंट में बताना है। और आगे बढ़ते हैं हम और Mechanical Energy वाले टॉपिक पे आ गए। अब आपको energy तो समझ में आ गया ना, सिंपल है energy, ठीक है। तो mechanical energy is what we are going to study in detail and उसके हम न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करने वाले हैं। अब मैं आपको यहीं पे एक छोटी सी बात बता देता हूं, आपको बहुत ध्यान से समझना इस बात को, यहीं पे समझ लेना कि work done is equal to energy consumed, या फिर मैं ऐसे बोल सकता हूं कि जितना मेरा energy कंज्यूम्ड होगा, ठीक है, कायदे से मेरा उतना ही work डन होना चाहिए, समझ रहे हो। तो अगर कहीं पे लिखा है W अपॉन एक्स, तो क्या मैं यहां पे energy कंज्यूम्ड अपॉन एक्स भी लिख सकता हूं, क्योंकि work done is equal to energy consumed. तो बोलोगे हाँ। ये बात याद रखना। Mechanical Energy की अगर बात करूं, दो प्रकार के होता है। पहला वाला आपका होता है potential energy, दूसरा वाला आपका होता है kinetic energy. कितने प्रकार के होते हैं? Potential energy and kinetic energy. अब पहले kinetic energy को समझते हैं। काइनेटिक इस वर्ड का मतलब होता है मोशन या फिर मूवमेंट। काइनेटिक इस वर्ड का मतलब होता है मोशन, मूवमेंट। Energy मतलब तो आपको पता ही है क्या energy का मतलब, कैपेसिटी टू do work. अब मान लो कि एक हथौड़ा है और ये हथौड़ा कैसा है, रेस्ट पे है। This is the work done by hammer at rest. अब ये हथौड़ा जो है वो अगर रेस्ट पे है तो इससे कोई काम नहीं होगा, द आंसर इज नो। लेकिन अब मान लो कि यही हथौड़ा एक कील के ऊपर है और ये मूवमेंट कर रहा है, ये मोशन में है, क्या ना मूविंग हैमर do work. तो क्या ये फोर्स जब अप्लाई कर रहा है तो कोई डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, एक कील अंदर की तरफ जा रहा है? The answer is yes, the answer is yes. तो क्या मैं कह सकता हूं moving hammer has the capacity to do work? एक मूविंग हैमर के पास काम करने की कैपेसिटी है। तुम बोलोगे हाँ, तो मूविंग हैमर के पास energy है, ये काम करने के लिए तो energy चाहिए, और इसके पास जो energy है वो कौन सी energy है? Kinetic energy है, क्योंकि मूविंग।
मूवमेंट हो रहा है और फिर कुछ काम हो रहा है, तो kinetic energy के कारण ये काम हो रहा है। Is it clear to everyone? तो the energy which an object has, एक ऐसा energy जो किसी भी ऑब्जेक्ट के पास होता है, एग्जांपल के लिए हथौड़ा, because of its motion, क्योंकि उसके पास मोशन कर रहा है वो, उसको हम kinetic energy बोलते हैं। मतलब मूवमेंट करने के लिए जो energy चाहिए that is kinetic energy. Good. अब ये कार जो ये मूव कर रहा है, दैट मींस कि कार के अंदर क्या होगा, kinetic energy होगा। Is it clear? ये घोड़ा जो है ये दौड़ रहा है, तो इस घोड़े के पास क्या होगा, इस घोड़े के पास running horse possesses kinetic energy. इतना एग्जांपल काफी है। अब सवाल यह उठता है कि भैया kinetic energy का फॉर्मूला क्या होगा? तो अगर मैं आपको एक शब्द में बताऊं, वैसे तो आप लोग समझदार हो अगर ये video पे हो तो, और 40 मिनट से देख रहे हो तो, और आप पढ़ने के लिए आए हो तो पढ़ने के लिए जो बच्चा आता है वो कुछ ना कुछ करके समझ ही लेता है। लेकिन मैं आपको बताता हूं कि अगर फिर भी अगर आपको लास्ट क्लास तक कुछ छोटे मोटे डाउट्स आए तो गिव अप मत करना। इतना याद रखना कि kinetic energy का फॉर्मूला क्या है, half multiply by M multiply by V square. इसको हम हाफ मल्टीप्लाई अगर छोड़ के ऐसे भी लिखें तो half M V square, mass और वेलोसिटी है। Is it clear? अब कुल मिला के हम वही फॉर्मूला ड्राइव करने वाले हैं। Not that important, and exam में ऐसा नहीं पूछता है, बट स्टिल हम ड्राइव करके देखेंगे कि फॉर्मूला कैसे आया। कॉन्सेप्ट याद रखना, जो मैं तरीका बताऊंगा उससे, ठीक है। मान लो कि एक ब्लॉक है और इस ब्लॉक पे कुछ छोटा सा चीज रखा हुआ है, एक छोटा सा माचिस का डब्बा रखा हुआ है जिसका मास एम है। ये क्या है, इसका मास एम है और ये पॉइंट ए पे है। मान लो an object of mass M is at point A. अब इस ऑब्जेक्ट के ऊपर, अब देखो यहाँ पे जो ये रखा हुआ है माचिस का डब्बा, ये इनिशियली कैसे है, रेस्ट पे है, तो इसका इनिशियल वेलोसिटी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब मैं अगर इसके ऊपर एक फोर्स लगाता हूं, अगर मैं इसके ऊपर एक फोर्स अप्लाई करता हूं, ठीक है, लेट्स से कि मैंने इस पर एक फोर्स अप्लाई किया, एक अप्लाइड फोर्स लगाया मैंने इस पर, और मुझे इसको पॉइंट बी तक पहुंचाना है, तो ये घसकेगा, उस डायरेक्शन में जाएगा, पॉइंट बी तक चला गया। अब क्योंकि ये मोशन में था तो मैं कह सकता हूं ना कि डिस्प्लेसमेंट जब हुआ तो डिस्प्लेसमेंट होने में टाइम कुछ तो लगा होगा, तो वो टी टाइम लग गया डिस्प्लेसमेंट होने में, और इसकी जो फाइनल वेलोसिटी हो गई वो वी हो गई। सिंपल है ना, फिर से एक बार बताता हूँ, ध्यान से सुनो, फिर से देखो एक बार, अब आपको समझेगा। एक टेबल के ऊपर एक माचिस का डब्बा रखा है जिसका मास एम है, वो पॉइंट ए पे रखा हुआ है, और अभी मास एम वाला माचिस का डब्बा पॉइंट ए पे है और वो रेस्ट पे है, तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, ठीक है। अगर मैं उसके ऊपर कोई फोर्स एफ लगाता हूं तो जिस डायरेक्शन में मैं उसको फोर्स लगाऊंगा उस डायरेक्शन में मूव होकर के शायद पॉइंट बी तक पहुंच जाएगा। पॉइंट बी तक जब वो पहुंचेगा तो इसकी वेलोसिटी में कुछ चेंजेस आएंगे और इसकी जो वेलोसिटी हो जाएगी वो वी हो जाएगी, फाइनल वेलोसिटी इसकी कैप स्मॉल we हो जाएगी, और इसको वहां तक जाने में कुछ टाइम टी लगेगा जब इसने डिस्प्लेसमेंट एस किया है, मतलब यहां से यहां तक डिस्प्लेसमेंट एस है, इसको करने में इसको टाइम टी लगा और उसकी फाइनल वेलोसिटी वहां पहुंच के वी हो चुकी है, ठीक है। अब अगर ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई है तो हम क्या लिख सकते हैं कि work डन का फॉर्मूला क्या है, work done is equal to force into displacement. वो तो मैंने आपके एक्सप्लेनेशन के लिए बताया था, ठीक है।
फोर्स वो जो माचिस के डब्बे पे हमने लगाया था, ए से बी तक जो गया था वो उसका डिस्प्लेसमेंट, और उसके कारण जो हमने work डन किया उस पर, क्योंकि फोर्स लगाया डिस्प्लेसमेंट हुआ तो work डन हुआ। अब आपको क्या करना है, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का वैल्यू अलग से निकालना है एक्सप्रेशन के लिए। तो देखो आप क्या बोलेंगे, ये मेरा पहला इक्वेशन है। अब अकॉर्डिंग टू न्यूटन का सेकेंड लॉ क्या है, force is equal to mass into acceleration, ठीक है, इसको मैं सेकेंड इक्वेशन बोल देता हूं। और थर्ड इक्वेशन में क्या बोलूंगा, न्यूटन का सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन मैं यूज करूंगा, क्योंकि मुझे अब एस की भी वैल्यू चाहिए। तो एस की वैल्यू के लिए न्यूटन का एक इक्वेशन था, याद है, S is equal to U T plus half A T square, याद है। अब लेकिन यहाँ पे मुझे पता है कि मेरा इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो था, याद है आपको, हमारा इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो था, तो यू के जगह मैं जीरो डाल दूंगा। अब अगर u into T लिखा हुआ है और जीरो मल्टीप्लाई बाई टी, तो आंसर क्या आएगा, जीरो। तो यहाँ पे पूरे u two के जगह पे मैंने जीरो डाल दिया, बाकी सब कुछ एज इट इज लिख दिया, half A T square. U zero था इसलिए ऐसा हुआ है। तो मुझे मिल गया U S is equal to half, ये जीरो तो गया ना, तो ये बचा खाली half A T square is equal to मेरा थर्ड इक्वेशन। चलिए अगले पेज पे चलते हैं, तीनों इक्वेशन लिख लेते हैं। तीनों इक्वेशन मैंने लिख लिया, W is equal to F S, M is equal, F is equal to M A. और अब यहाँ पे करना क्या था, कुल मिला के इसका और इसका वैल्यू निकालना था, जो मैंने निकाल लिया। अब पहले वाले इक्वेशन में दोनों डाल दो, substitute second and third equation in first equation. मतलब W is equal to, देखो यहाँ पे ध्यान से, W is equal to पहला इक्वेशन क्या है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स का वैल्यू आपने क्या निकाला है, माँ, तो आपने लिख दिया एम ए। डिस्प्लेसमेंट का वैल्यू क्या निकाला आपने, half A T square. Common sense लगाने वाली बात है, अगर मैं ऐसे लिख देता हूं यहाँ पे, ठीक है, कॉमन सेंस लगाओ, दो बार ए है, हाफ को आगे ले लो, देखो ना two multiply by three multiply by three multiply by four, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, टू फोर को मैं आगे ले लेता हूं, कोई दिक्कत है नहीं, multiply by three multiply by three को मैं थ्री का स्क्वायर लिख सकता हूं, हाँ, कोई दिक्कत है क्या, नहीं ना। और ये टू को मैंने पीछे लिख दिया तो कुछ नहीं है। तो मैंने क्या बोला, हाफ, देखो यहाँ पे ध्यान से, हाफ को मैंने आगे लिया, मास को मैंने ऐसे ही रहने दिया, ए मल्टीप्लाई बाय ए क्या होगा मेरा, ए का स्क्वायर और ये टी का स्क्वायर। अब क्योंकि ए और टी दोनों का स्क्वायर है तो मैं लिख सकता हूं half multiply by M multiply by A और टी, तो ए और टी को साथ में लिख के मैंने कह दिया स्क्वायर, दोनों का स्क्वायर है, ए का भी स्क्वायर है, टी का भी स्क्वायर है। तो अब मुझे क्या मिला finally, finally half M A T square. इसको मैं कहता हूं इक्वेशन नंबर फोर और अगले पेज पे चलता हूँ। इक्वेशन नंबर फोर लेके मैं अगले पेज पे आ गया, half M A T square. अब ध्यान से सुनो, मैं न्यूटन का first equation of motion use करूंगा, कौन सा था याद करो, v is equal to U plus A T. ये मैं क्यों यूज कर रहा हूं वो तो मैं थोड़ी देर में समझेगा। U का वैल्यू क्या था याद करो, जीरो था, तो u के जगह जीरो डाल दिया। ए टी का मतलब यहाँ पे A T as it is आ गया, तो v is equal to क्या मिल गया मुझे, ए टी मिल गया। अब अगर मैं दोनों तरफ स्क्वायर करता हूं तो क्या हो जाएगा देखो, यहाँ भी स्क्वायर और ये पूरा ब्रैकेट में लिख के भी अगर मैं स्क्वायर करता हूँ तो it is become V square is equal to A T square. अब यहाँ पे एटी है, यहाँ पे भी एटी है, पर एटी का मतलब क्या है, वी स्क्वायर। तो क्या मैं एटी के जगह वी स्क्वायर लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ। इसको मैं इक्वेशन नंबर फाइव बोलता हूँ और मैं कहूंगा कि फोर्थ इक्वेशन था मेरा W is equal to half M A T का होल स्क्वायर, और यहाँ पे वी स्क्वायर का मतलब है एटी का होल स्क्वायर, तो एटी स्क्वायर को हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, एटी के जगह पे हम वी स्क्वायर लिख सकते हैं यहाँ पे। तो मैं कहूंगा कि मैं सब्सटीट्यूट कर दूंगा इक्वेशन नंबर फाइव इन फोर और मुझे मिल जाएगा W is equal to half M A T square के जगह पे मैं वी स्क्वायर लिखूंगा, क्योंकि वी स्क्वायर का मतलब ए टी स्क्वायर, तो ये मैंने लिख दिया एंड मुझे ये फॉर्मूला मिल गया, kinetic energy gained by an object, जब उस पर फोर हमने जो भी किया था माचिस के डब्बे पे, इज इक्वल टू काइनेटिक। अब तुम बोलोगे भैया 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 आप तो work डन निकाल रहे थे, तो अब इसको आपने kinetic energy में क्यों बदल दिया? तो मैंने आपको क्या बोला था स्टार्टिंग में ही कि आप याद रखना कि energy कंज्यूम्ड और work डन दोनों सेम होता है। तो क्या मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि kinetic energy gained by the object is the amount of work done by the object, मतलब kinetic energy is equal to work done कुल मिला के। अब वो कोई भी energy हो, काइनेटिक हो, पोटेंशियल हो, हीट हो, कुछ भी हो, तो kinetic energy is equal to W, तो मुझे पता है कि डब्ल्यू का वैल्यू क्या है, हाफ एम वी स्क्वायर, तो kinetic energy का वैल्यू क्या हो जाएगा, हाफ एम वी स्क्वायर। तो ब्रैकेट में डालो, ये हमारा फॉर्मूला है। वीडियो को पीछे लेके एक दो बार देखना, मैंने हर स्टेप बहुत अच्छे से बताया है and it is very easy, ठीक है। तो ऐसे हम एक्सप्रेशन निकालेंगे या फिर आप सिंपली ये फॉर्मूला याद कर लो। अब जब मैं न्यूमेरिकल आपको कराऊंगा तो इस चीज को आपको याद ही रखना पड़ेगा कि work डन को हम बार बार kinetic energy के साथ, work डन को हम बार बार potential energy के साथ अपने हिसाब से चेंज करेंगे डिपेंडिंग अपॉन द क्वेश्चन कि क्वेश्चन में क्या है। ये बात को आप याद रखिएगा। चलिए कोई बात नहीं, अब आगे बढ़ते हैं और एक क्वेश्चन करते हैं। It's a solved example. Solved example क्या है? Stone lying of a mass of 250 gram. अब अगेन देखो यहाँ पे ग्राम है, दिस इज सीजीएस यूनिट, ठीक है। फॉलिंग फ्रॉम अ हाइट, एक ऊंचाई से ये स्टोन गिर रहा है। How much kinetic energy does it have at at the moment when the velocity is 2 metre per second. अब मीटर पर सेकंड क्या है, एसआई है, तो आप याद रखो कि सीजीएस वाले को भी आपको एसआई में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या बोला जा रहा है कि किसी हाइट से गिर रहा है, kinetic energy इस पत्थर का मास कितना है, 250 ग्राम। मैं आपको यहाँ पे एक चीज और बता देता हूँ कि अगर आप केजी से ग्राम में करते हैं, बड़े से छोटा, तो आप क्या करते हैं, मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड करते हैं, क्योंकि क्या होता है एक केजी का मतलब कितना होता है, 1000 ग्राम होता है। लेकिन अभी आपको ग्राम से केजी करना पड़ेगा क्योंकि आपको ग्राम दिया है, तो उसका उल्टा करोगे डिवाइड बाई थाउजेंड, ठीक है, आपको डिवाइड बाई थाउजेंड करना पड़ेगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, 250 डिवाइड बाई 1000, और ये आपका आ जाएगा आंसर केजी में। मैं ग्राम से केजी क्या तो डिवाइड बाई थाउजेंड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये जब ये जो गिर रहा है तो इसके पास कितनी kinetic energy है ये हमें बोलना है, और वेलोसिटी कितना दिया हमें, 2 मीटर पर सेकेंड।
ओके, चलिए गिवन लिखते हैं। गिवन हमारे पास क्या है, mass is equal to 250 gram. इसको क्या करेंगे हम, 250 डिवाइड बाय 1000 केजी में आंसर आ जाएगा हमारा 0.25 केजी। ठीक है, वेलोसिटी 2 मीटर पर सेकेंड है। हमें ढूंढना क्या है, Kinetic energy ढूंढना है। Kinetic energy का formula half F V square है। हमारे पास मास भी है, हमारे पास वेलोसिटी भी है, लिख देंगे kinetic energy equal to half. Mass का वैल्यू क्या है हमारे पास, 0.25 लिख दो। वेलोसिटी का वैल्यू क्या है हमारे पास, 2 मीटर पर सेकेंड लिख दो। तो 2 मीटर पर सेकेंड, तो वेलोसिटी का स्क्वायर है ना, तो 2 का स्क्वायर लिखा हमने। अब देखो यहाँ पे क्या आ जाएगा आंसर आपका, kinetic energy half as it is, 0.25 का इंटू, देखो यहाँ पे 1 क्यों आया मैं आपको समझाता हूँ, शायद आपको नहीं समझेगा। 0.25 को अगर आप 2 का स्क्वायर क्या होता है, 4 होता है, ये हो जाएगा 4, तो 4 से मल्टीप्लाई करो, आपका आंसर आएगा 1। एक और सिंपल बात बताता हूँ, 0.25 को मैं लिख सकता हूँ 1 बाई फोर, ठीक है, आप देख लो, कन्वर्ट करके देख लो, मल्टीप्लाई बाय यहाँ पे 2 का स्क्वायर क्या होता है, 4 होता है, तो 4 4 कट, फिर भी 1 आएगा। आप ऐसे करके देख लो, या फिर आप 0.25 को मल्टीप्लाई करके देख लो 4, आपका आंसर यही आने वाला है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे आ जाएगा multiply by 1, 1 multiply by half क्या होगा बताओ मुझे, हाफ होगा, राइट, हाफ होगा। तो आंसर हाफ का मतलब क्या होता है, 0.5। हाफ का मतलब ऐसा है कि 1 को आप डिवाइड कर रहे हो 2 से, तो 0.5 आएगा आंसर आपका। करके देख लेना आप, 0.5 joule is the right answer. और आप लिख देना the the kinetic energy in the falling stone is 0.5 joule. चलिए क्लियर हो गया, ये बहुत ईजी है। अब अगले वाले पे चलते हैं, हमारा एक्सरसाइज का अगला एग्जांपल है, that is कि the velocity of a car increases from 54 kilometre per hour. अब यहाँ पे ध्यान से देखो, ये किलोमीटर और ये आर है। अब ये किलोमीटर क्या है, क्या ये एसआई यूनिट है? नहीं, एसआई यूनिट तो मीटर होता है, और आर के जगह शायद हमें सेकंड चाहिए, तो हमें मीटर पर सेकंड चाहिए होगा। यहीं पे ध्यान से देखना, 272 किलोमीटर पर आवर, अगेन वही बात, मतलब एक गाड़ी है जो 54 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से चल रही है, स्पीड उसका बढ़ गया, मतलब मान लो ये आपका इनिशियल वेलोसिटी है, इसको हमने एक्सेलरेटर दिया, स्पीड बढ़ के हो गया 72 किलोमीटर पर आवर, स्पीड बढ़ गया, ये हमारा शायद फाइनल वेलोसिटी है। ओके, हमें बताना है कि कितना work डन करना पड़ा अगर मास ऑफ द कार है 1500 केजी। Is it clear? अब यहाँ पे ध्यान से देखो, ये जो केजी है this is now your SI unit, तो आपको आगे भी सब एसआई में कन्वर्ट करना पड़ेगा। गिवन क्या हमारे पास भाई, हमारे पास मास दिया है 1500 KG, 1500 KG, initial velocity u हमें दिया कि गाड़ी का पहले स्पीड कितना था, 54 किलोमीटर पर आवर। उसके बाद 54 किलोमीटर पर आवर को आप याद रखना, यहाँ पे देखिए एक है किलोमीटर एक है आर. किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई बाय 1000। और घंटे को सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई बाय 3600। क्यों? क्योंकि एक घंटे के अंदर 60 मिनट होता है।
और एक मिनट के अंदर 60 सेकेंड होता है, तो एक घंटे के अंदर 60 मिनट और हर मिनट के अंदर 60 सेकेंड, तो दिस विल बिकम कितना, 16 to 60, 3600 seconds. Is it clear? इसीलिए हम ऐसे करेंगे। तो अब इस लॉजिक से क्या होगा, 54 को मल्टीप्लाई करेंगे किलोमीटर के जगह 1000 और आर के जगह सेकंड करने के लिए दिस मच, तो ये क्या हो जाएगा आंसर हमारा किसमें आएगा 54। ये अगर आप इसको डिवाइड करोगे, ठीक है, इसको अगर आप डिवाइड करोगे तो आपका आंसर आएगा फाइव बाई एटीन। इसको इतना करके रहने देना, कैसे आया मैं आपको बताता हूँ। 1000 डिवाइड बाई 3600, देखो ये कौन से टेबल में जाएगा, तो सबसे पहले जीरो जीरो तो आप कट कर दो, तो ये हो गया आपका टेन बाई थर्टी सिक्स। ये टू के टेबल में जाएगा तो टू फाइव जा और टू एटीन जा, तो आंसर क्या है फाइव बाई एटीन, ठीक है। तो फाइव बाई एटीन ही रखना। और एक बात याद रखना, जब भी आपको किलोमीटर पर आर दिया होगा और उसको अगर मीटर पर सेकंड में करना है तो multiply that thing in five by eighteen, ये याद रखना कि किलोमीटर पर आर को अगर आप मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसको क्या करोगे आप, मल्टीप्लाई बाय फाइव बाई एट। इतना लिखने की हर बार जरूरत नहीं है। चलिए अब सिमिलरली हमारे को ये क्या हो गया, हमारा आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा 54 मीटर पर सेकंड। फाइनल वेलोसिटी हमारे 72 किलोमीटर पर आवर है, इसका आंसर क्या आएगा अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 20 मीटर पर सेकंड। क्यों? क्योंकि जो भी हमारा ये 72 होगा, यहाँ पे 72 को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव बाई एटीन से तो 20 मीटर पर सेकंड आ गया। गिवन खत्म। अब फाइंड क्या करना है हमें, work done to increase the velocity. अब देखो इंक्रीज द वेलोसिटी मतलब हम क्या कर रहे हैं, वेलोसिटी को चेंज कर रहे हैं, एम आई राइट? और चेंज का फॉर्मूला क्या होता है, फाइनल माइनस इनिशियल, राइट। ये होता है चेंज का फॉर्मूला, लॉज ऑफ मोशन में मैंने सिखाया था। तो यहाँ क्या होगा, फॉर्मूला क्या होगा आपका, work done to increase the velocity, change in kinetic energy, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, चेंज इन kinetic energy क्या होगा, kinetic energy का फॉर्मूला है हाफ एम वी स्क्वायर, लेकिन यहाँ पे वी क्या होगा, final velocity minus initial velocity, दोनों का स्क्वायर, ठीक है। तो अब ये आप फॉर्मूला लेके आगे बढ़ो, ठीक है, ये फॉर्मूला लेके आप आगे बढ़ोगे तो हाफ एज इट इज, गाड़ी का मास था 1500 केजी, फाइनल वेलोसिटी आपका क्या था 20, इनिशियल वेलोसिटी क्या था आपका 15, दोनों का स्क्वायर, आंसर क्या आ जाएगा हाफ। देखो ये 1500 मल्टीप्लाई बाय हाफ करोगे तो 750, 20 का स्क्वायर होता है 400, 15 का स्क्वायर होता है 225। अब इसका आंसर आगे क्या आएगा, 750 मल्टीप्लाई बाय इसका आंसर आ रहा है 175, और ये आप मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर आएगा 131250 joule. This is your answer. इसको डब्बे में डाल दो और इस आंसर को बोल देना कि the, uh, change in the kinetic energy, the work done to change do the change in kinetic energy is 131250 joule. Is it clear? Simple question है, बस जो लॉजिक मैंने दो लर्निंग थे इसमें, एक लर्निंग था कि चेंज लिखा है इसलिए हमने फाइनल माइनस इनिशियल किया, चेंज लिखा था इसलिए। दूसरा इसमें लर्निंग था कि अगर किलोमीटर पर आर से अगर हम मीटर पर सेकेंड करेंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे फाइव बाई एटीन से। ये दो लर्निंग लोगे तो आगे चीजें आसान हो जाएगी। दसवां क्वेश्चन है, when an object is in motion it is having dash energy. आप मुझे बताना इसका आंसर क्या होगा।
Flowing water has dash energy, कौन सा energy होता है? आंसर नीचे कमेंट में बताइएगा। अगला जो हमारा energy है, जो टाइप ऑफ energy हमें पढ़ना है, that is nothing but potential energy. अब potential energy क्या होता है? डेफिनेशन है the energy stored in an object because of its specific state. किसी पर्टिकुलर स्टेट में कोई है या फिर किसी पोजीशन में है तो उसको हम क्या बोलते हैं? काइनेट potential energy बोलते हैं। एग्जाम्पल के लिए अभी ये धनुष और तीर को अगर आप देखोगे, बो एंड एरो को अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे तो आप देखोगे कि ये आगे नहीं जाएगा। लेकिन अगर इसी का मैं पोजीशन चेंज कर देता हूँ, ठीक है, अब ये स्ट्रिंग इस तरीके से, ठीक है, स्ट्रेच्ड नहीं है, नॉर्मली रखा हुआ है, एक स्पेसिफिक स्टेट में कुछ नहीं होगा। अगर मैं इसका इसको इस स्टेट में लेके आता हूँ, स्ट्रेच करता हूँ, तो आपको पता है क्या होगा, थोड़ी देर बाद इसके अंदर potential energy भरा हुआ है इस स्टेट के कारण, ये जो स्पेसिफिक स्टेट या पोजीशन में जो है ना, इस कारण से इसके अंदर potential energy भरा हुआ है। और अगर मैं अपना स्तर हटा लेता हूँ, क्योंकि ये तुरंत ये निकल के वहां पे जाके लग जाएगा, समझ रहे हो ना, तो वो जो potential energy था वो कन्वर्ट हो गया kinetic energy में। बट पॉइंट क्या है, उस स्पेसिफिक स्टेट के कारण इससे इसके अंदर potential energy था, जब हमने वो छोड़ दिया तो kinetic energy में कन्वर्ट हुआ और वो आगे गया, ठीक है। अब देखो, कोई इंसान अगर सीढ़ी पे चढ़ रहा है, ठीक है, तो उसका जो स्पेसिफिक पोजीशन है उस पोजीशन में अगर वो खड़े रहता है तो उसके पास potential energy है, लेकिन अगर वो इंसान वहां से अगर गिर जाता है तो वो potential energy kinetic energy में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। चलिए, तो potential energy stored in the man is used to fall down, वही potential energy के कारण वो नीचे गिरा, बट जब वो गिर रहा था वो मोशन में आ गया, तो it was having kinetic energy. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब potential energy क्या होता है? The energy stored in an object because of its specific state or position is called as potential energy. किसी स्पेसिफिक स्टेट के कारण या फिर किसी स्पेसिफिक पोजीशन के कारण जो energy होगा उसको हम potential energy कहते हैं। इसका एक्सप्रेशन निकालते हैं, फॉर्मूला क्या है, मैं आपको अगेन बोलूंगा, अगर आपको बहुत सारी चीजें ना समझ में आए तो आप याद रखना कि potential energy का फॉर्मूला है एम जी एच। एम मतलब मास है, एच मतलब हाइट है, और जी मतलब होता है acceleration due to gravity, acceleration due to gravity, ठीक है। चलिए एक एक चीज समझते हैं। बॉल को मैंने नीचे से ऊपर फेंका एक हाइट पे, ठीक है, बॉल का मास एम था, यहाँ पे जो नीचे की तरफ ग्रेविटी उसको खींच रही होगी वो स्मॉल जी है मान लेते हैं। अब ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का कॉन्सेप्ट क्या है, मैं आपको शॉर्ट में बताता हूँ अगर आप समझने की इच्छा रखते हो तो। ये हमारा अर्थ है, आपको पता है, मान लो कि एक एप्पल है, इस एप्पल का कुछ तो मास होगा, ठीक है, कुछ तो मास होगा। अर्थ चीज़ों को अपनी तरफ खींचती है, मतलब अर्थ क्या कर रही है, एक फोर्स लगा रही है। मान लो ये एप्पल रेस्ट पे था, लेकिन ये एप्पल ऊपर से नीचे, न्यूटन के लॉ के हिसाब से क्या होगा, अगर इस एप्पल का कुछ मास है और इसके ऊपर भले कोई भी फोर्स हो, ग्रेविटेशनल फोर्स ही क्यों ना हो, अगर कोई फोर्स लगेगा तो क्या होगा, मूव करेगा। तो हमें पता है mass into acceleration, this is Newton का सेकेंड लॉ, राइट, कि अगर फोर्स लगाओगे किसी भी एम मास वाले ऑब्जेक्ट पे तो उसका एक्सेलरेशन होगा। लेकिन ये जो फोर्स लग रहा है वो क्यों लग रहा है, ड्यू टू ग्रेविटेशन। तो ये जो एक्सेलरेशन होगा जो ऊपर से नीचे आएगा वो ग्रेविटेशन के कारण होगा, तो A will get replaced by G, क्योंकि ये ग्रेविटेशन से हो रहा है। तो एफ इज इक्वल टू हो जाएगा हमारा एम जी। अब यहाँ पे जो ये जी है ना, ये कुछ नहीं है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है। मतलब ये जो एक्सेलरेशन हो रहा है ऑब्जेक्ट के अंदर वो क्यों हो रहा है, ग्रेविटी के कारण हो रहा है। सिंपल कॉन्सेप्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, वो अभी हमारे काम का नहीं है, मैंने एक्स्ट्रा आपको बताया।
Work done is equal to force into displacement, आपको पता है। अब फोर्स का फॉर्मूला क्या है, ये work डन है जो स्टोर्ड होता है in form of potential energy, तो हम बाद में work डन को potential energy से कन्वर्ट कर देंगे। फोर्स का फॉर्मूला है मास इंटू एक्सेलरेशन, और डिस्प्लेसमेंट वो है जो बॉल हमने नीचे से ऊपर फेंका था तो हाइट, ठीक है, उतना ही हाइट पे गया था। अब हम बोलेंगे कि भैया फोर्स की जगह एम ए लिख दिया और डिस्प्लेसमेंट के जगह मैंने एच लिख दिया। Is it clear? अब मुझे पता है कि ए को मैं जी से रिप्लेस करूंगा क्योंकि वहां पे ग्रेविटी के कारण भी एक्सेलरेशन होगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए को मैंने जी से रिप्लेस कर दिया तो एम जी एच, तो फॉर्मूला क्या बन गया मेरा, एम जी एच। क्लियर है, बहुत सिंपल है इसका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं इस फॉर्मूला के बेसिस पे। 500 केजी वाटर स्टोर्ड है एक टैंक में, ओवरहेड टैंक में, बिल्डिंग के ऊपर एक टैंक रखा हुआ है, आपको दिख रहा है, उसमें 500 केजी वाटर है और कह रहा है कि 10 मीटर के हाइट पे है वो, ठीक है। हमें potential energy बताना है कि पानी में कितना होगा। मास 500 केजी है, हाइट जो दिया है वो 10 मीटर दिया है। गिवन लिख लिया मैंने सारा, देखो क्या गिवन, मास 500 KG, height 10 metre, acceleration due to gravity is 9.8 metre per second, इसकी वैल्यू है, दिया रहेगा क्वेश्चन में, ठीक है, या फिर आप ये याद कर लेना। अब यहाँ पे potential energy हमें ढूंढना है, तो potential energy का फॉर्मूला क्या है, एम जी एच। सॉल्यूशन में डालो potential energy is equal to M का वैल्यू 500, जी का वैल्यू 9.8 और एच का वैल्यू 10। आंसर क्या आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 500 मल्टीप्लाई बाय 9.8 इंटू 10 क्या होगा, 98। अब 500 मल्टीप्लाई बाय 98 करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 49,000 जूल। अब देखो जूल को अगर आप किलो जूल में कन्वर्ट करोगे तो आपको 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा। जैसे आप ऐसा समझो कि आपको मैंने बोला था कि अगर ग्राम से आप केजी में कन्वर्ट करते हो तो क्या हुआ, के ही तो लगाया आपने, के मतलब हज़ार होता है, तो आपको क्या करना पड़ता है, डिवाइड बाई 1000 करना पड़ता है। वैसे ही अगर जूल से मैं किलो के लगा दिया आगे, जूल में कन्वर्ट करता हूँ तो मुझे डिवाइड बाई 1000 करना पड़ेगा। तो और मैं क्या लिख सकता हूँ, potential energy is equal to divide by thousand कर दिया तो तीन जीरो तीन zero cut, forty nine kilo joule. Okay, तो this is my answer, joule में और किलो जूल में, जो भी आपको चाहिए एग्जाम में आप लिख देना। चलिए अगर यहाँ तक क्लियर है तो एक्सरसाइज का एक क्वेश्चन है, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है ये। If the energy of a ball falling from a height of 10 metre, एक बॉल है जो ऊपर 10 मीटर से गिर रहा है, मान लो यहाँ से ऐसे गिर रहा है, ठीक है, is reduced by 40%, तो क्या मैं बोल सकता हूँ कि पहले इस बॉल के पास 100% energy होगा, उसको मैंने घटा के 40% कम कर दिया, मतलब अब इस बॉल के पास 60% energy बचेगा। समझ रहे हो ना तुम? How how high the ball will rebound, नीचे गिर के कितना ऊपर उछलेगा बॉल, टप्पा कितना खाएगा, ये क्वेश्चन है। गिवन देखो क्या लिखा है, इनिशियल हाइट 10 मीटर, बॉल हमारा कितना है 10 मीटर के हाइट पे है, यहाँ पे देखो, ओके। फिर कह रहा है कि भैया इनिशियल potential energy मान लेते हैं हम, उसमें 100% energy होगा, 100। फाइनल potential energy क्या हुआ, 40% से घट गया, तो 100 माइनस 40 तो 60% अब उसके पास फाइनल potential energy बचा है। हमें फाइंड करना है उसके हाइट, दोबारा टप्पा खा के हाइट क्या होगा, तो एच टू, ठीक है।
फॉर्मूला क्या होगा, एम जी एच, आगे लिखते हैं सॉल्यूशन में। अब मैं पहले वाला निकाल रहा हूँ कि टप्पा खाने से पहले, तो energy 1 और हाइट 1, बाकी तो सब सेम रहेगा ना, मास वही रहेगा बॉल का और ग्रेविटेशनल फोर्स वही रहेगा, इक्वेशन नंबर 1। दूसरा वाला energy 2 कब, टप्पा खाने के बाद, तो हाइट बदल जाएगा, बाकी मास और ग्रेविटेशनल फोर्स तो नहीं बदलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या करना होगा, डिवाइड इक्वेशन 2 बाई 1। तो हम जब करेंगे तो 2 का वैल्यू ये था, 1 का वैल्यू ये था, ठीक है। तो M G H two, M G H one, यहाँ पे क्या हो जाएगा, mass mass cut, G G cut हो जाएगा, क्योंकि वो दोनों कंडीशन में सेम ही रहने वाला है तो कट हो जाएगा। हमारे पास क्या बचेगा, अब यहाँ पे आपको potential energy सेकंड केस में कितना था, रिड्यूस हो गया था 40% से तो 60 था, और पहले केस में 100% energy था तो वो मैंने वैल्यू लिख दिया। बाकी यहाँ पे क्या बचा है, H two upon H one. अब आपको इसमें से आपको ये पता है कि पहले हाइट कितना था, 10 मीटर से बॉल ऊपर से नीचे गिरा था, दूसरा वाला हाइट मुझे नहीं पता है टप्पा खा करके, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप बहुत आसानी से हाइट निकाल लोगे कि H two is equal to sixty into ten divide by hundred, ठीक है। क्या हो जाएगा, sixty into ten divide by hundred, तो ये क्या हो जाएगा आपका 6। देखो ना, ये 10 और ये खत्म, तो टेन वन जा टेन, टेन सिक्स जा, तो ये आपका 66 मीटर आ जाएगा। तो आंसर क्या है आपका यहाँ पे, 6 metre, the ball will rebound by 6 metre, this is the answer. बहुत सिंपल है, बस आपको यहाँ पे ये समझना था कि पहले energy 100% होगा और ये वाला आपको याद रखना है, ऐसे एक्सप्रेशन बनाने पड़ेंगे। चलिए इक्वेशन बनाने पड़ेंगे। बारहवां क्वेश्चन देखो क्या है कि potential energy is given by, किससे देते हैं potential energy, M G T, M G H, K G H या फिर एम जी। नीचे कमेंट में आंसर बताइएगा, it's very important. Thirteenth question, the water stored at a greater height in a hydro electric power plant, power plant जो होता है हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट, उसमें वाटर जो स्टोर्ड होता है उसके पास कौन सी energy होती है, कमेंट में आंसर बताना है। Fourteenth question, water stored at dams possesses dash energy, एक वाटर जो डैम में स्टोर्ड है उसके पास कौन सी energy होती है, आपको नीचे कमेंट में बताना है। अब अगर यहां तक सारी बातें क्लियर है, बहुत अच्छे से समझ में आ गया है, तो हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा law of conservation of energy. अरे बहुत ईजी है भैया, क्या है इसमें, पहला पॉइंट ध्यान से सुनना, energy can neither be created and nor be destroyed. ना तो energy को बनाया जा सकता है ना तो डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। दूसरा पॉइंट क्या है देखो, it can be converted from one form into another, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है। बहुत सारे एग्जांपल लेके समझाऊंगा, टेंशन मत लो। दूसरा तीसरा पॉइंट है the total amount of energy, अब ना तो बन रहा है ना तो डिस्ट्रॉय हो रहा है, और एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में खाली कन्वर्ट हो रहा है, तो टोटल जो होगा वो तो कांस्टेंट ही रहेगा ना। तो total amount of energy in the universe remains always constant, fixed रहता है, ना तो घटता है ना तो बढ़ता है। एग्जाम्पल भैया, सूरज से जो रोशनी आती है इनिशियल energy, आपको पता नहीं होगा, मैं बता देता हूँ, उसको न्यूक्लियर energy कहते हैं।
फाइनली वो कन्वर्ट किसमें हो जाती है? हीट या लाइट energy में। मतलब क्या वो डिस्ट्रॉय हुई? नहीं, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हो गई। अरे भैया एक और एग्जाम्पल दे दो ना। ये एक पेंडुलम है, ये यहाँ पे भी potential energy है इसके पास। इसको अगर मैं इस पोजीशन तक लेके आता हूँ बी पे और रोक के रखता हूँ, तो यहाँ से यहाँ तक जाने में इसके पास kinetic energy था, potential gets converted into kinetic. यहाँ पे रोक के रखा है, पोटेंशियल है, फिर जब मैं छोड़ दूंगा तो यहाँ पे आएगा तो खाली पोटेंशियल होगा। ऐसे रास्ते में kinetic potential, kinetic potential, kinetic potential होता रह जाएगा। समझ रहे हो? तो here PE is converted into kinetic energy, potential energy is converted into kinetic energy and kinetic energy is converted into potential energy. नया energy क्रिएट नहीं हुआ, no new energy is created, total energy remains constant. समझ गए? एक एग्जांपल देखो, एक law of conservation of energy का एग्जांपल। यहाँ पे एक वेल है, ठीक है, pulling a bucket out of of water from the well. जब हम एक बकेट पानी का खींच रहे हैं तो हम इनिशियल energy क्या लगा रहे हैं? मस्क्यूलर energy, राइट। और फाइनली जब वो ऊपर आ जा रहा है तो वो स्टोर्ड है, उसमें पानी स्टोर्ड है और वो रुक जाता है, तो दैट इज potential energy. तो muscular energy got converted into potential energy. जब एक ब-, एक बैटरी से एक बल्ब जलता है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, बैटरी के अंदर होता है केमिकल energy. बल्ब जब जलने लगता है तो उसके अंदर क्या होता है, लाइट energy आ जाता है, इलेक्ट्रिक energy आ जाता है, हीट energy आ जाता है। वैसे तो लाइट जल रहा है तो लाइट energy बोल देते हैं हम, लेकिन ये जब बल्ब जलेगा तो थोड़ा सा गर्म भी होगा तो हीट energy में भी कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और ये जलने के लिए इसको क्या चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, तो पहले इलेक्ट्रिकल energy में कन्वर्ट होगा, फिर लाइट energy में कन्वर्ट होगा, फिर हीट energy में कन्वर्ट होगा, अलग अलग energy में वो कन्वर्ट हो जाएगा कुल मिला के, ठीक है। अब आपका मोबाइल का बैटरी चार्ज हो रहा है, चार्ज कैसे हो रहा है? इलेक्ट्रिसिटी से चार्ज हो रहा है। जब ये बैटरी चार्ज हो जाता है, बैटरी में कौन सा energy है? केमिकल energy है। इजी है ना। अब अगला सुनो ध्यान से, ये सारे पॉइंट्स हमें क्या समझ में आया? Law of conservation of energy, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चन है, during the charging of battery dash energy is converted into dash energy. Comment में नीचे आंसर बताना। When some unstable atom breaks up they release tremendous amount of dash energy. Comment में नीचे आंसर बताना। Seventeen question, pulling a bucket of the, uh, from a well dash energy is converted to potential energy. कौन सा energy कन्वर्ट होता है? नीचे कमेंट में आंसर बताना, ठीक है। और in the discharging of a battery dash energy is converted into dash energy, नीचे कमेंट में आंसर बताना। Nineteen question, the energy stored in the dry cell is in form of dash energy, comment में आंसर बताना। कंजर्वेशन ऑफ energy का टॉपिक यहाँ पे होता है खत्म। उन्नीस क्वेश्चन भी पूछा है। अगर आपने अब तक BATCH ज्वाइन नहीं किया और आप हमसे ही पढ़ते हो तो ज्वाइन करना चाहिए वैसे आपको। अब आखिरी नहीं, सेकंड लास्ट टॉपिक, वैसे अगर हम टेक्स्ट बुक की माने, टेक्स्ट बुक की माने यहाँ पे तो आखिरी टॉपिक, टेक्स्ट बुक की माने तो आखिरी टॉपिक, ठीक है, टेक्स्ट बुक की माने तो आखिरी topic, but in reality second last topic, ठीक है, in reality it is the second last topic, ठीक है, in reality is the second last topic.
free fall. ये फोटो देख के आपको बहुत सारी चीजें याद आ रही होंगी शायद, जो आपने कहीं ना कहीं देखा होगा। तो ये जो हो रहा है free fall हो रहा है शायद, but not actual true free fall. क्यों मैं समझाता हूँ। अब मान लो कि इस बॉल को मैं ऊपर ऐसे हाथ में लेकर रखा, मैंने छोड़ दिया, ये बॉल मेरे हाथ से छूट गया, तो ये बॉल नीचे गिरा, मैंने इस पर कोई फोर्स नहीं लगाया है, तो इस पर जो फोर्स लग रहा है बॉल के ऊपर वो है ग्रेविटेशनल फोर्स। इसके अलावा जब ये बॉल जब नीचे की तरफ आ रहा था तो एयर, आसपास जो हवा होगा वो उसको रोक रही होगी शायद, तो रेजिस्टेंस, एयर का रेजिस्टेंस। और तीसरा एक बॉयंट फोर्स भी लगता है जो किसी भी फ्लूइड के अंदर, फ्लूइड मतलब वाटर या फिर एयर, गैस या फिर वाटर, लिक्विड या फिर गैस, फ्लूइड बोलते हैं उसको। तो एक बॉयंट फोर्स भी शायद इस पर लग रहा होगा। अब यहाँ पे क्या है ना कि खाली ग्रेविटेशनल फोर्स तो नहीं लग रहा है, एयर का रेजिस्टेंस भी है इस पर, फ्रिक्शनल फोर्स भी लग रहा है। अब ये अर्थ का जो सरफेस है, मान लो कि एक आदमी है, मैं, हमारा बंटू एक रॉकेट पे बैठ करके जाता है, एक बॉल लेता है और वो बॉल उसके हाथ से छूट जाता है। अब इस केस में ऊपर में कोई एटमॉस्फेयर नहीं है, ठीक है, कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं है, तो force acting on the ball is only gravitational force. इस केस में जो फोर्स इस बॉल पे लग रहा है that is only gravitational force. तो when the body falls towards the earth, जब एक बॉडी किसी अर्थ या किसी भी प्लैनेट की तरफ गिर रहा है, under the influence of earth gravity only, बस केवल और केवल एक ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण, the motion is called as free fall. अगर खाली एक ही फोर्स लगता है किसी बॉडी के ऊपर, and that is gravitational force, किसी बॉडी के ऊपर बस एक ही फोर्स लगता है जिसके कारण वो गिर रहा है, and that is only gravitational force, only alone, तो उसको क्या बोलते हैं? free fall कहते हैं। अब हमारे टेक्स्ट बुक में ना free fall तो समझ में आ गया ना कि केवल और केवल ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण अगर कोई चीज गिरेगा, ओनली ग्रेविटेशनल फोर्स, तो उसको free fall बोलेंगे। तो free fall वैसे खत्म हो गया, बट हमारे टेक्स्ट बुक में ना law of conservation of energy और free fall को लेकर के ना कुछ जोड़ जाड़ के कुछ तो दिया है, और हमें एक ऐसी चीज दी है जो बहुत सारे बच्चों को समझ ही नहीं आती है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एक एग्जाम्पल से हम ना एक एक्सप्रेशन डराइव करेंगे और हम बोलेंगे कि energy रिमेन्स कांस्टेंट। कुल मिला के मैं आपको बोलूंगा कि पॉइंट ए, यहाँ पे पॉइंट बी लेंगे और पॉइंट सी लेंगे, और वहां पे हम बताएंगे कि energy हर केस में सेम ही रहता है। बहुत आराम से समझाऊंगा, बहुत प्यार से सुनिएगा और थोड़ा सा अपना दिमाग भी लगाइएगा। In a freely falling body, अब मैं क्या करता हूँ ना, स्क्रीन पे से थोड़ा हट जाता हूँ क्योंकि यार मेरे नाक में बहुत खुजली हो रहा है, और यहाँ पे बात करते हैं। तो in a freely falling body total energy remains constant at each point, ये हमें प्रूव करना है। मतलब ये बॉल जो है ये free fall हो रहा है इसका, क्यों? क्योंकि यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, तो यहाँ पे कोई फोर्स नहीं लग रहा होगा, देखो, ठीक है। पॉइंट ए पे ये बॉल है जिसका मास एम है, तो consider a body of mass M at height H, नीचे से ऊपर तक का जो हाइट है वो एच है, ये बॉल है, और वो क्या हो रहा है, वो बॉल जो है वो फ्रीली गिर रहा है। यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, बॉल मान लो कि अभी पॉइंट ए पे रुका हुआ है, मुझे निकालना है इसका at point A kinetic energy, क्या होगा, half M V square U square. देखो यहाँ पे Kinetic energy का फॉर्मूला मुझे बताओ क्या होता है। हाफ मल्टीप्लाई बाय जो भी बॉडी का मास होगा मल्टीप्लाई बाय जो भी बॉडी का वेलोसिटी होगा उसका स्क्वायर। अब इस केस में आप मुझे बताओ, हाफ तो हाफ ही है, बॉडी का मास कितना है एम, और अभी बॉडी के पास क्या वेलोसिटी है? तुम बोलोगे भैया अभी बॉडी के पास ना you velocity है, तो यू का स्क्वायर। अब यू का जो भी वैल्यू है, तो यहाँ पे अगर मैं डालूंगा तो half multiply by m multiply by zero का स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा ना। तो kinetic energy क्या हो गया, जीरो। ये वाला पॉइंट समझ में आया? अच्छा चलो, potential energy क्या होता है, एम जी एच। बॉडी का मास क्या है, अब यहाँ पे मैं कैलकुलेट करता हूँ। बॉडी का मास है एम, उसके ऊपर जी नाम का एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लग रहा होगा, और बॉडी एक्चुअली हाइट एच पे ही है, तो potential energy जो हमारा निकलेगा वो निकलेगा एम जी एच ही। अब इस जगह पे अगर मैं टोटल energy निकालूंगा तो हो जाएगा kinetic energy plus potential energy. Kinetic energy zero था, potential energy M G H है, तो जो टोटल energy इस केस में निकलेगा that will be M G H, M G H. Is it clear? बहुत सिंपल है ना, समझ आ रहा है? मतलब मुझे ना ये वीडियो बंद करके अच्छा नहीं लगता, तुम थोड़ा टॉलरेट कर लेना यार। अगले वाले पॉइंट पे चलते हैं, ये हमारे क्वेश्चन नंबर वन है। तो हमने बोल दिया कि ए पॉइंट पे जो हमारा energy है वो है एम जी एच। हर एक चीज मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया, आपको समझ आ गया होगा। अब मान लो कि आपका जो है बॉडी है ये free fall हो रहा है, मतलब यहाँ पे खाली ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है और यहाँ पे ऊपर वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी भी जीरो है, और ये बॉल ऊपर से नीचे गिर रहा है और यहाँ पे रुक जाते हैं। पोज करो वीडियो को, पोज करो। यहाँ पे ये बॉल रुक गया, किधर रुका? पॉइंट बी पे रुका। ऊपर से नीचे जब ये बॉल आया, now the body falls from point A to B through a distance x. यहां से यहां तक इसने कितना डिस्टेंस कवर किया? यहां से यहां तक एक्स डिस्टेंस कवर किया। तो लिख देते हैं कि यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है वो कितना है, लेट्स से एक्स है। चलो कोई बात नहीं। तो तुम मुझे कॉमन सेंस लगा के बताओ कि ये तो ऊपर से नीचे तक का डिस्टेंस है, हाइट कैसे जोड़ते हो, हाइट कैसे नापेंगे हम? हाइट तो जमीन पे से नापेंगे, तो यहां से यहां तक का हाइट कितना होगा? यहीं पे तुम मुझे बात बता दो कि यहां से यहां तक का हाइट कितना होगा। चलो मैं तुम्हारे पास से दिमाग लगाने के लिए तुम्हें बोलता हूं और तुम समझना इस बात को। ये तुम्हारा एक लाइन है, ठीक है, यहां से यहां तक ये जो पूरा है मान लो तुम्हारा वो है दस। यहां से यहां तक की जो दूरी है that is your, let's say यहां से यहां तक की जो दूरी है वो है चार। तो तुम मुझे बताओ ये वाला जो एरिया बचता है वो कैसे कितना होगा? बहुत कॉमन सेंस वाला बात है कि ये वाला एरिया आपका कितना होगा। आप क्या करोगे? आप बोलोगे भैया ये तो छः होगा। कैसे बोलोगे आप छः? अब अब मान लो कि ये आपका एच है, ये आपका एक्स है, तो आपने क्या किया यहाँ पे, यहाँ पे आपने कैसे निकाला छः? Ten minus four is equal to six, मतलब टेन क्या था आपका एच था, फोर क्या है आपका एक्स है, इसको माइनस किया तो एच माइनस एक्स यहाँ से यहाँ तक की दूरी हो जाएगी। अरे समझे क्या, समझ में आ गया ना? नहीं समझा तो फिर से पीछे लेके वीडियो को देखना। वेलोसिटी यहाँ पे हम बोल देते हैं कि वी बी है, क्यों? क्योंकि अब देखो ऊपर से नीचे गिर रहा है तो यहाँ पे तो गिरते गिरते हमने अचानक से रोक लिया ना, बॉल तो गिर चुका है, लेकिन हम इमेजिन कर रहे हैं कि यहाँ पे हमने बॉल को रोक दिया और हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो यहाँ पे कुछ velocity at point B V B होगा शायद, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, जो मैं बातें बोल रहा हूँ, यहाँ पे मैं बीच में ना आ जाऊँ कहीं। At point B kinetic energy हम निकालेंगे, लेकिन अब देखो ध्यान से समझना, यहाँ पे तो वेलोसिटी जीरो था हमें पता है, बट इस पॉइंट पे क्योंकि बॉडी मूव कर रहा है तो वेलोसिटी v का कुछ तो वैल्यू होगा ना, वेलोसिटी b का कुछ तो वैल्यू होगा क्योंकि वो मूव कर रहा है, क्या वैल्यू होगा उसका? तो आप क्या करोगे, आप काइनामेटिकल इक्वेशंस का यूज करोगे। तो थर्ड काइनामेटिकल इक्वेशन का आप यूज करोगे। कौन से कौन से काइनामेटिकल इक्वेशन है? V is equal to U plus A T. अब आप मुझे बताओ क्या आपको टाइम पता है? पता है। क्या आपको एक्सेलरेशन का वैल्यू पता है? नहीं पता है। U हालांकि पता है, तो ये दोनों नहीं पता है तो आपको नहीं मिलेगा आंसर, ठीक है। आपको s ढूंढना है क्या? S is equal to U T plus half A T square, इसमें तो v ही नहीं है तो ये वाला तो यूज होगा नहीं, तो बचता क्या है? V is equal to U square plus two A S. क्यों? क्योंकि यहां पे आपके पास वेलोसिटी ढूंढना है, ये वैल्यू है आपके पास, ये वैल्यू है आपके पास, ठीक है। एंड समवेयर you know कि एक्सेलरेशन जो होगा वो जी होगा, समवेयर you know कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ही होने वाला है, क्योंकि free fall की बात चल रही है। तो हम ये वाला इक्वेशन यूज इसलिए कर रहे हैं, हर चीज के पीछे का रीजन भी मैं आपको बता रहा हूं। आगे सुनो, u का वैल्यू जीरो है, ये आपको पता है यहाँ पे, तो ये लिख लिया मैंने। Acceleration will be equal to g, ये आपको पता है। और डिस्प्लेसमेंट ऊपर से यहां तक कितना हुआ है बेटा, दैट इज एक्स, ये भी आपको पता है, तो डिस्प्लेसमेंट इज एक्स। चलो ठीक है, इक्वेशन लिखो, hence we substituting we get, अगर हम इन सबको सब्सटीट्यूट कर देंगे, मैं हट जाता हूं कि आपको दिखे चीजें, सब्सटीट्यूट करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा बताओ, v square is equal to, अब देखो यहाँ पे देखो, v square is equal to u square plus two A S. अब v के नीचे हम छोटा सा b लिख रहे हैं क्योंकि ये हम पॉइंट b पे निकाल रहे हैं ये सारी चीजें। यहां पे देखो u के जगह आ जाएगा जीरो प्लस टू, a के जगह आ जाएगा g और s के जगह पे आ जाएगा x, तो ये क्या आ जाएगा टू जी एक्स। तो V B is equal to V V square का वैल्यू पूरा का पूरा, वी वी स्क्वायर का वैल्यू टू जी एक्स आ गया। तो मैं लिख देता हूं यहाँ पे कि वी वी स्क्वायर का वैल्यू टू जी एक्स आ गया। कैसे आया मैंने अभी आपको लिख के बताया, ठीक है, फिर एनिमेशन दिखाया। अब kinetic energy का फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, लेकिन हम kinetic energy कहाँ पे निकाल रहे हैं, तो एट पॉइंट बी निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे मैं छोटा सा बी लिख देता हूँ। अब आप मुझे बताओ बी वी का स्क्वायर यहाँ पे है, पूरा वैल्यू क्या है टू जी एक्स, तो मैं half multiply by M V B के जगह पे टू जी एक्स लिख सकता हूँ क्या? बिल्कुल लिख सकता हूँ। मैं यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ, वी वी स्क्वायर का वैल्यू टू जी एक्स है, ऊपर से वही मैंने यहाँ पे पुट किया है, ठीक है। मैं आपको एक बार और समझा देता हूँ यहाँ पे कि ये मैं यहाँ पे बी लिख देता हूँ और मैं यहाँ पे कर रहा हूँ half multiply by mass as it is multiply by V B square का ऊपर वैल्यू क्या है टू जी एक्स, तो मैंने मल्टीप्लाई टू जी एक्स से कर।
अब देखो यहाँ पे वही किया मैंने इस वाले एक्सप्रेशन में, और टू टू तो कैंसिल हो जाएगा, आपको भी पता है। तो ये वाला टू डिवाइड वाला और ये वाला टू मल्टीप्लाई वाला कैंसिल हो जाएगा, तो मुझे जो आंसर मिलेगा that will be M G X. मुझे जो आंसर मिलेगा वो क्या मिलेगा, एम जी एक्स, ठीक है। तो ये मेरा kinetic energy मिल गया एट पॉइंट बी, तो इस पॉइंट बी पे मेरा kinetic energy मिल गया एम जी एक्स। कैसे मिला वो इसका आंसर ये है। अब मुझे potential energy निकालना है, तो potential energy at B above the ground level H minus X. मैंने आपको कैसे बताया था कि यहां से यहां तक की हाइट क्या होगी, एच माइनस एक्स, थोड़ी देर पहले बताया था एक्सप्लेन करके। कैसे, ध्यान से देखो अगर आपको नहीं समझा है तो। ये पूरी हाइट एच है, ओके, और ये एक्स है, तो यहां से यहां तक की दूरी क्या होगी, पूरा जो कि एच है उसमें से इतना हटा दो जो कि एक्स है, तो एच माइनस एक्स, ठीक है। मैंने आपको दो बार समझाया है। तो यहाँ पे देखो at B above the ground, जमीन के नीचे से ऊपर की तरफ अगर आप देखोगे तो this will be H minus X. तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे कि नीचे से ऊपर तक का क्या है, एच माइनस एक्स, यहाँ लिखा मैंने, ठीक है। Potential energy is M G, height क्या है मेरा, एच माइनस एक्स। कैसे आया देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, potential energy का फॉर्मूला क्या होता है, mass gravity height. Mass A है, जी यही है, और हाइट क्या है, एच माइनस एक्स। तो ये मेरा M G H minus X आया, तो लिख देता हूं मैं यहाँ पे। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा आगे, kinetic energy मतलब क्या होता है, पोटेंशियल, टोटल energy क्या में होगा मेरा, kinetic energy plus potential energy. तो kinetic energy क्या था याद करो, M G X, potential energy क्या है, M G H minus X. Okay, कोई दिक्कत है यहाँ पे? अब यहाँ पे इस वाले इक्वेशन को मैं थोड़ा सॉल्व करता हूँ। देखो M G X as it is plus ये एम जी मल्टीप्लाई होगा एच से, तो ये हो जाएगा एम जी एच, ठीक है, पहले एम जी एच हो गया, बीच में यहाँ पे क्या होगा, अब देखो प्लस और माइनस होगा माइनस, तो यहाँ पे माइनस आ गया, एम जी मल्टीप्लाई होगा एक्स से तो हो जाएगा एम जी एक्स हो जाएगा। अब कॉमन सेंस लगा के आप मुझे एक बात बताओ कि यहाँ पे ये आपका निगेटिव एम जी एक्स है और ये आपका पॉजिटिव एम जी एक्स है, दोनों कैंसिल हो जाएगा और आपका जो टोटल energy आएगा वो आएगा एम जी एच, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमारा टोटल energy क्या आ जाएगा, ये करके एम जी एच आ जाएगा हमारा टोटल energy. तो मैं कहूँगा कि एट पॉइंट बी भी हमारा जो एम जी एच ही energy निकला, पॉइंट ए पे भी अगर आपको याद होगा तो एम जी एच ही निकलेगा। अब ये सेम चीज मुझे यहाँ पे करना है और यहाँ पे भी जो मेरा energy निकलेगा वो एम जी एच ही निकलेगा। निकाल के देखते हैं, टेंशन मतलब ये मेरा सेकंड इक्वेशन है। अब मैं बॉल मेरा नीचे गिर गया, फाइनली जमीन पे आके रुक चुका है। अब दिमाग लगा के देखो, at point C according to the third equation of motion V V V square equal to U square plus two A, same वैसा ही कर रहे हैं हम। यू का वैल्यू जीरो है, ए का वैल्यू जी है और एस का वैल्यू क्या होगा। अब बॉल यहां से लेके पूरा यहां तक आया है तो डिस्प्लेसमेंट जितना हाइट है उतना ही होगा, तो एच ही हो गया। बॉल ऊपर से नीचे की तरफ आया ना, तो डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो एच हो गया। अब अगर मैं ये वाले इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करता हूं तो मुझे क्या मिलेगा, वी, अब यहाँ पे बी नहीं, यहाँ पे हम सी लेंगे, ठीक है, यहाँ पे हम सी लेंगे क्योंकि हम पॉइंट सी पे निकाल रहे हैं। तो V C square is equal to V C square is equal to क्या होगा, टू जी एच। कैसे आया मैं आपको बताता हूँ, देखो यहाँ पे।
यू के जगह पे मैंने यहाँ पे क्या किया, यू स्क्वायर के जगह जीरो स्क्वायर खत्म, बाकी ए के जगह पे जी आ गया, टू एज इट इज है, और एस के जगह पे एच आ गया। तो ये क्या हो गया, V C square is equal to two G H, ये मेरा आ गया यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि ये सी होगा। वैसे मैं इसको बाद में नोट्स देने से पहले आपको चेंज कर लूँगा, इनफैक्ट मैं अभी ही चेंज कर देता हूँ कि बाद में मैं कहीं भूल ना जाऊँ। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि ऐसी गलती ना हो, बट वो गलती से हो गया होगा तो अभी हम चेंज कर देते हैं। चलिए ये चेंज आपके सामने आज प्रकट हो जाएगा। चलो यहाँ पे देखो, तो वी सी स्क्वायर, अब आपको kinetic energy का फॉर्मूला पता है हाफ एम वी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा half multiply by mass as it is, और वी सी अगर यहाँ पे लिखता हूँ तो वी सी का वैल्यू क्या है, टू जी एच, तो ये हो जाएगा टू जी, ये टू टू कैंसिल हो जाएगा तो एम जी एच आएगा इसका आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे kinetic energy क्या आ जाएगा, ऐसे करके हमारा एम जी एच जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया, ठीक है, क्योंकि ये वाला टू और ये वाला टू कैंसिल हो गया। अब यहाँ पे वी के जगह पे वी बी है हमारा, तो हमने यहाँ पे इसलिए ये लिखा है टू जी एच, ठीक है। अब potential energy निकालते हैं एट पॉइंट सी, तो on the ground height is equal to zero. अब ग्राउंड पे अगर बॉल पहुंच चुका है हमारा तो उसका हाइट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो potential energy का फॉर्मूला क्या था, M G H, M G height zero, तो आंसर आ जाएगा जीरो। तो potential energy आपका क्या हो जाएगा, पूरा जीरो हो जाएगा। अब टोटल energy आप कैसे निकालते हो, kinetic plus potential. Kinetic आपका क्या था, एम जी एच, पोटेंशियल आपका जीरो है इस केस में, तो आपका टोटल energy यहाँ पे आ जाएगा एम जी एच। तो क्या पॉइंट सी पे भी हमारा जो energy है वो एम जी एच ही आया? बिल्कुल आया। तो मैं कहूँगा ये मेरा थर्ड इक्वेशन है। जब मेरा बॉल ए से बी के तरफ आया और बी से सी के तरफ गया, तो यहाँ पे kinetic energy बढ़ते जा रहा था बॉल का, ठीक है, पहले रुका हुआ था, फिर kinetic energy बढ़ा, फिर बढ़ा, तो kinetic energy बढ़ता चला गया। लेकिन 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 जब potential energy की बात करें तो ऊपर में पहले potential energy था, तो ऊपर से नीचे अगर काइनेटिक बढ़ रहा है तो पोटेंशियल क्या हो गया होगा, घट गया होगा। तो इससे मैं कहूंगा कि कुछ और नहीं हुआ, बस potential energy gets converted into kinetic energy. तो जो मेरा टोटल energy था वो तो कांस्टेंट ही रह गया। और मैंने इसको प्रूफ कैसे किया कि मेरा हर पॉइंट पे M G H, A point पे, बी पॉइंट पे भी एम जी एच आया था और सी पॉइंट पे भी एम जी एच आया था। तो ये एक प्रूफ भी हो गया आप लोगों के लिए कि टोटल energy रिमेन्स कांस्टेंट। ये एक्सप्रेशन आपके एग्जाम में नहीं पूछेंगे, बट फिर भी मैंने आपको सिखाया है क्योंकि मैं आपको हर चीज़ सिखाना चाहता हूँ। ओके, बहुत आराम से अगर आपको ये सीखना है तो फिर से एक बार देखिएगा, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा अगर थोड़ा भी डाउट है तो। When an object falls down the total energy at any point is, अगर एक ऑब्जेक्ट गिर रहा है तो टोटल energy किसी भी पॉइंट पे क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। ये मैंने आपको सिखाया अभी, ठीक है। When a body is falling down kinetic energy dash and potential energy dash, ऊपर से नीचे गिर रहा है तो क्या होगा, kinetic energy क्या हो रहा था, potential energy क्या होता है? आप आंसर नीचे कमेंट में बता देना। 22 question, the kinetic energy at a ground is, ground पे kinetic energy क्या होगा? नीचे आपको कमेंट में आंसर बताना है पीछे वाले से। When the object is at rest kinetic energy, अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है तो मोशन हो ही नहीं रहा है, kinetic energy क्या होगा? कमेंट में आंसर बताना। यहाँ पे free fall बहुत अच्छे से खत्म होता है और जो कंजर्वेशन ऑफ energy था वो भी डिटेल में खत्म होता है। अब हमारा आखिरी टॉपिक जो बुक में है तो सही, लेकिन इसको अलग से पॉइंट कंसिडर नहीं किया है, तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल से हम लिखते हैं कि क्या है। यहाँ पे कंसिडर करो, how is work done in the following cases different. ये हमारा एक बच्चा है, ठीक है, अब मैन, इसका नाम है ए, और ये एक मिनट के अंदर ये वाले लोड को उठा रहा है। मान लो कि ये 10 केजी का लोड है, सेम ये भी 10 केजी का लोड उठा रहा है और ये हमारा मैन बी है, ठीक है। इसको एक मिनट का समय लगता है और इसको दो मिनट का समय लगता है। सेम काम करने में एक को कम समय लग रहा है, एक को ज़्यादा समय लग रहा है। तो आप क्या बोलोगे, ज़्यादा पावरफुल कौन है? इसको कम टाइम लग रहा है, ये ज़्यादा पावरफुल है। तो मैं क्या बोलूँगा, इसको टाइम एक मिनट लगा, इसको टाइम दो मिनट लगा, ठीक है, यहाँ पे देख लो। तो मैं क्या बोलूँगा कि ये इसने काम जल्दी किया, इसने काम स्लो किया। मैं हट जाता हूँ कि आपको दिखे सब कुछ। इसने काम जल्दी किया, इसने काम स्लो किया, ठीक है, मतलब दोनों के काम करने के टाइम में डिफरेंस था। तो मैं बोलूंगा work done is the is same, दोनों ने काम तो सेम ही किया, दस किलो का वजन ऊपर लिया, बट दोनों का जो रेट था, दोनों का जो टाइम था वो अलग अलग था। अब यहाँ पे बात को समझना, the rate of doing work is called as power. मैं बोलूंगा ये ज्यादा पावरफुल है, क्यों? क्योंकि इसने जल्दी किया। तो पावर मतलब क्या होता है कि कितना काम कितने टाइम में किया गया है। पावर मतलब क्या होता है, the rate at which work is done. Maths में अगर बोले तो पावर इज इक्वल टू कितना काम कितने टाइम में किया, work done divide by time. अब आगे देखो, पावर एक स्केलर क्वांटिटी है, ये बात याद रखिएगा। और यहाँ पे लर्नर्स इसका यूनिट जो होता है वो होता है एसआई सिस्टम में इसका यूनिट, और सीजीएस सिस्टम में आपका यूनिट होता है जूल पर सेकंड, यहाँ पे होता है अर्ज पर सेकंड, ठीक है। पावर को ऐसे हम लोग वैट भी बुलाते हैं, पावर का यूनिट हम वैट भी बुलाते हैं, तो ये बात याद रखिएगा, जूल पर सेकंड को ही हम वैट बुलाते हैं, इसको वैट नहीं बुलाते, इसको वैट बुलाते हैं, ओके, एसआई सिस्टम में। तो एक वैट मतलब कितना हो जाएगा कि अगर हमने एक जूल जितना काम अगर एक सेकंड जितने टाइम में किया है तो, ठीक है, सिंपल है। तो देखो यहाँ पे कि अगर मुझे सर्दी एक्चुअली तो नाक समझ रहे हो ना तुम, खुजली हो रहा है, तो वन वैट का मतलब क्या है कि पावर डेवलप्ड और यूज्ड, कितना पावर यूज किया गया वो वन वैट तभी होगा जब एक जूल की जितना काम एक सेकंड में किया जाएगा, ठीक है। तो वन वैट का ऑप्शन मतलब क्या होता है, एक वैट कब आएगा, जब ऊपर भी एक नीचे भी एक, तो यहाँ पे जूल यहाँ पे सेकंड, एक जूल जितना काम अगर एक सेकंड में करेंगे तो वो एक वैट है। सिमिलरली अगर मैं किलो वैट की बात करूँ, अब किलो क्या है, थोड़ा बड़ा है, देखिए ध्यान से देखिए, किलो का मतलब क्या होता है, किलो का मतलब होता है एक हजार, मतलब एक हजार वैट की बात हो रही है यहाँ पे, ओके। तो ध्यान से देखिए, एक किलो वैट मतलब एक हजार वैट, जैसे एक केजी का मतलब क्या होता है, एक केजी का मतलब एक हजार ग्राम होता है, वैसे ही एक किलो वैट का मतलब क्या होता है, एक किलो वैट का मतलब एक हजार वैट होता है। Is it clear? Simple है। तो आगे बढ़ते हैं। अब पावर का क्या था याद करो, work done upon time.
यहाँ पे कितना होगा फिर 1000 जूल होगा, टाइम तो एक ही सेकंड होगा, तो it will become 1000 watt, right, 1000 watt. Power is equal to, अगर मैं लिखता हूं यहाँ पे 1000 वैट है तो 1000 वैट को मैं क्या लिख सकता हूं, I can write it as 1 kilo watt, तो मैं 1 किलो वैट लिख दिया मैंने यहाँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैं बोलूंगा कि 1 किलो वैट पावर कितना होता है, अगर 1000 जूल जितना काम, कितना 1000 जूल जितना काम अगर एक सेकंड जितने टाइम में किया गया, 1000 जूल जितना काम अगर एक सेकंड जितने टाइम में किया गया तो उसको हम 1 किलो वैट पावर बोलेंगे। एकदम हिंदी में समझा रहा हूं मैं तुमको, ठीक है, कि समझ में आए। अब हायर यूनिट्स क्या है, हायर यूनिट्स मतलब बड़ा यूनिट, ठीक है, क्योंकि आपका जो घर में जो आपका वो होगा ना मीटर होगा, उस पर आप जाके देखना के डब्ल्यू एच लिखा होगा, मतलब 1 किलो वैट जितना काम एक घंटे में किया गया है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो work done is equal to time, work done divide by time, ठीक है, power is equal to work done divide by time. Work done को मैं energy यूज से चेंज कर सकता हूं, ये मैं आपको बताते आ रहा हूं, बताते आ रहा हूं, बहुत पहले से बताते आ रहा हूं। तो work डन को मैंने चेंज कर दिया energy यूज से, डिवाइड बाय टाइम। अब energy यूज्ड, अगर मैं टाइम को उधर भेज देता हूँ और पावर को इधर ले लेता हूँ, मतलब मुझे energy यूज का फॉर्मूला चाहिए, तो क्या होगा, energy इज इक्वल टू, ये टाइम अगर उधर जाएगा, टाइम अगर उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो पावर मल्टीप्लाई बाय टाइम। तो energy यूज्ड या फिर energy कंज्यूम्ड को हम लेते हैं पावर मल्टीप्लाई बाय टाइम। अगर आपका जो पावर है वो 1 किलो वैट है और टाइम जो आपका है वो 1 घंटा है, तो ये क्या आ जाएगा, के डब्ल्यू एच आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, energy used is kilo watt per hour, kilo watt hour पर नहीं, किलो वैट आवर। अब इसको हम लोग बोलते हैं 1 यूनिट। अगर आपका 1 किलो वैट आवर इतना energy यूज हुआ है तो उसी को हम बोलते हैं कि 1 यूनिट इतना energy यूज हुआ है। ये किस टर्म में, आपके घर पे जो बिजली बिल आता है वो यूनिट्स में आता होगा, आप देखना एक बार। अब 1 यूनिट मतलब फिर एक्चुअली क्या हो जाएगा कि 1000 वैट इतना energy यूज हुआ है आर में, समझ गए। तो 1 यूनिट मतलब एक, ये याद रखना, 1 unit is equal to 1 K W H, ये आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये कमर्शियल यूनिट है। यूनिट, यूनिट क्या है, कमर्शियल यूनिट है जो आपके इलेक्ट्रिक मीटर वगैरह पे लिखा होता है पैसे कलेक्ट करने के लिए। तो कमर्शियल यूनिट क्या है, K W H, kilo watt hour, K W H, kilo watt hour. आगे बढ़ते हैं, 1 किलो वैट मतलब कितना जूल। अब इसका हमें क्या करना है, हमें कन्वर्जन करना है। किसमें कन्वर्ट करना है कि एक किलो आर, एक किलो वैट आर मतलब कितना जूल, ये हमें देखना है, क्योंकि हम जूल में देखना चाहते हैं, एग्जाम क्वेश्चन सॉल्व करने के टाइम काम आएगा। Work डन का फॉर्मूला आपको पता है, पावर इनटू टाइम। तुम बोलोगे भैया कैसे, तो देखो यार, पावर का फॉर्मूला क्या था, work done divide by time. तो अगर work का वैल्यू निकालोगे तो work क्या आएगा, ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो work is equal to power into time.
Energy कंज्यूम्ड का भी फॉर्मूला हमने क्या निकाला था, पावर इनटू टाइम। तो क्या मैंने आपको बोला था कि Work और Energy कंज्यूम इक्वल होता है? हाँ। अब आगे बढ़ते हैं बेटा, आपको ये पता है कि एक किलो वैट मतलब एक हज़ार वैट होता है और एक घंटे मतलब छत्तीस सौ सेकेंड होता है, ये आपको पता है। आपको ये भी पता है कि कमर्शियल यूनिट क्या है, के डब्ल्यू एच आर, ठीक है, किलो वैट आर. एक किलो वैट आर का मतलब क्या होता है, एक हज़ार वैट। किलो वैट मतलब क्या है बेटा, एक हज़ार वैट, और आर मतलब कितना सेकेंड होता है, छत्तीस सौ सेकेंड। तो वो दोनों मैंने लिख दिया। तो वन किलो वैट आर का मतलब हो जाएगा, अब यहाँ पे देखो थर्टी सिक्स को मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, यहाँ पे जीरो काउंट कर लो आप, एक दो तीन चार पाँच, तो टेन रेस टू फाइव लिख दिया, ठीक है। और बाकी one multiply by thirty six, thirty six हो गया, सिंपल मैथ्स। तो thirty six multiply by ten raise to five watt second, क्यों? क्योंकि ये वैट है और ये सेकेंड है। आगे बढ़ते हैं। अब अगर ये थर्ट वैट सेकेंड का मतलब क्या होता है, जूल, ये आपको पता होना चाहिए, पीछे बताया था मैंने। अब इसको अगर मैं डेसिमल पॉइंट अभी यहाँ है, यहाँ से यहाँ करूँगा तो ये पावर प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, three point six plus one हुआ तो ये ten raise to six joule. तो ये लाइन को याद रखना कि एक किलो वैट आर का मतलब होता है three point six multiply by ten raise to six joule, three point six multiply by ten raise to six joule एक किलो वैट आर का मतलब होता है। एक और छोटी सी बात की, और बड़ा अगर हम इंडस्ट्री लेवल पे बात करते हैं तो हायर यूनिट जो होता है वो होता है हॉर्स पावर, और एक हॉर्स पावर का मतलब होता है seven hundred and forty six watt. Just information के लिए बता रहा हूं तो इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, twenty fourth question, power is dash per unit time, क्या होता है, work done per unit time, force या डिस्प्लेसमेंट या वेलोसिटी। आंसर आपको कमेंट में बताना है। और यहाँ पे आपका पावर वाला जो कॉन्सेप्ट है वो भी होता है कंप्लीट। अब बचता है पावर के बेसिस पे जो भी हमारे न्यूमेरिकल्स हैं वो हमें करना है। बीच बीच में वीडियो मैं इसलिए बंद कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी देर से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, मेरी मुझे थोड़ी सी सर्दी भी है तो आपको बता रहा हूँ मैं कब से। वैसे अगर अब तक आपने हमारे बैचेस को ज्वाइन नहीं किया तो आपको करना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कुछ न्यूमेरिकल्स के बारे में। देखो स्वराली नाम की एक लड़की है, ध्यान से देखिएगा यहाँ पे, स्वराली नाम की एक लड़की है जिसको 20 सेकंड जितना समय लगता है एक बैग को, जो कि 20 केजी का है, उसको 5 मीटर जितने हाइट पे ले जाने में कितना पावर उसने यूज किया। बहुत सिंपल है, गिवन क्या है, बैग का मास 20 केजी, हाइट कितना लेके गई 5 मीटर और टाइम कितना लगा 20 सेकंड। हम और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू क्या है 9.8 मीटर पर सेकंड, ये आपको पता है। पावर हमें ढूंढना है तो power is equal to work done upon time. अब आप बोलोगे भैया यहाँ पे जी की क्या काम, देखो याद करो Work को हम Energy से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ सॉल्यूशन में power is equal to M G H, क्यों? क्योंकि potential energy से मैंने चेंज कर दिया, ठीक है, क्योंकि वो किसी हाइट पे ले जा रही है तो किसी पर्टिकुलर पोजीशन में रहेगी, ठीक है, अपॉन टाइम। अब यहाँ पे m का वैल्यू क्या है 20, g का वैल्यू क्या है 9.8 और हाइट की वैल्यू क्या है 5/20। भैया हाइट का वैल्यू 5/20 कैसे? आप यहाँ पे देखो, यहाँ, यहाँ देखिए टाइम कितना लगा है 20 सेकेंड, हाइट कितना है 5। अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाने जाऊँ तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, m, देखो यहाँ पे जो लिखा हुआ है वही लिख देते हैं, मल्टीप्लाई बाई यहाँ पे हाइट कितना था पाँच मीटर, और टाइम कितना लगा, बीस सेकेंड। तो वही है ना, फाइव बाई ट्वेंटी तो है वो, ठीक है, तो एज इट इज लिख दिया। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, नाइन ट्वेंटी, देखो ट्वेंटी ट्वेंटी कट हो जाएगा, इसके लिए लिखा है। अब nine point eight multiply by five बच जाएगा आपका, और इसका आंसर आएगा फोर्टी नाइन वैट। तो पावर कितना लग गया इसको, फोर्टी नाइन वैट जितना पावर लग गया। चलिए अगर ये क्लियर है तो सेकंड एग्जांपल देखते हैं। It's, it is also solve example. ये भी बहुत प्यारा सा एग्जांपल है, और इस एग्जांपल में आपको एक बात का ध्यान रखना है, एंड वो जो आपकी बात है वो कुछ ऐसी है कि अगर आपको, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपको क्वेश्चन में कहीं आर लिखा है तो आप जो क्वेश्चन सॉल्व करोगे वो किलो वैट आर में करोगे। मतलब अगर आपको वैट दिया होगा तो उसको आपको किलो वैट में कन्वर्ट करना पड़ेगा, समझ गए। तो आगे बढ़ते हैं। गिवन दिया है कि हमारे पास पच्चीस वैट का एक इलेक्ट्रिक बल्ब है, तो पावर कितना है इसका, पच्चीस वैट। वैट दिया मतलब पावर है। मैंने आपको क्या बोला कि अगर कहीं पे भी अगर आप आर देख लोगे तो वैट को किलो वैट में कन्वर्ट करो, तो वैट को किलो वैट में कन्वर्ट करने के लिए आपको वन थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। आगे किलो वैट लिख दो, हो गया। टाइम कितना चलता है, वो दस घंटे चलता है। ये हमने क्यों किया, क्योंकि आर में दिया हुआ है हमें। अब हर रोज चलता है, ठीक है। कितना इलेक्ट्रिक energy वो कंज्यूम करेगा हर दिन, हमें ये बताना है। तो energy कंज्यूम हमें निकालना है। energy कंज्यूम का फॉर्मूला क्या था, पावर मल्टीप्लाई बाय टाइम, ये मैंने आपको बताया था। अब पावर मल्टीप्लाई बाय टाइम करके निकालते हैं। सॉल्यूशन में क्या आएगा, energy consumed is equal to power multiply by time. Power कितना था हमारा, twenty five divide by one thousand kilo watt. Time कितना था, दस घंटे डेली। कुछ नहीं है बेटा, ये जीरो कट, ये जीरो कट। इसको अगर ट्वेंटी फाइव को अगर हंड्रेड से डिवाइड करोगे तो आंसर क्या आएगा, zero point two five kilo watt hour. इसको आप ये भी लिख सकते हो कि zero point two five unit. क्यों? क्योंकि किलो वैट आवर को यूनिट भी बोलते हैं, समझ गए। तो ये हमारा आंसर आ गया इस केस में। Okay, energy consumed is zero point two five kilo watt hour. अब आगे बढ़ते हैं, एक्सरसाइज का एक और एग्जांपल है, ये एग्जांपल भी देखते हैं। अब इस क्वेश्चन में आप ध्यान से देखना क्या लिखा है। An electric pump has two kilo watt power, मतलब पावर दिया हमें, ठीक है। How much water will it pump every minute, her minute कितना करेगा। अब यहाँ पे देखो मिनट में बात हो गई, क्या यहाँ पे आवर में बात है? नहीं, तो शायद हमें ये सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। देखते हैं क्वेश्चन में। To a height of ten metre, मतलब बोला कि एक इलेक्ट्रिक पंप है जो दो किलो वैट पावर पे काम करता है और कितना वाटर वो पंप करेगा हर एक मिनट दस मीटर के ऊंचाई पे। देखते हैं, पावर हमें दिया हुआ है किलो वैट। अब यहाँ पे आर नहीं था तो किलो वैट से हमने वापस वैट में कन्वर्ट कर लिया। अब दो किलो वैट का मतलब क्या होता है बेटा, दो हजार वैट। किलो का मतलब क्या होता है, हजार, आपको मैंने बताया था। अब टाइम कितना है दस मीटर और टाइम, सॉरी हाइट कितना है दस मीटर और टाइम कितना है हर मिनट, एवरी मिनट मतलब एक मिनट, तो एक मिनट में कितना सेकंड होता है, साठ सेकंड। तो मैंने सारे एसआई में कन्वर्ट कर लिए। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू क्या है, nine point eight metre per second. हमें ढूंढना क्या है, मास ऑफ द वाटर हमें ढूंढना है कि कितना पानी, कितना पानी वो लेके जाएगा, ये हमें ढूंढना है। फॉर्मूला क्या है पावर का, work अपॉन टाइम। अब यहाँ पे देखो work अपॉन टाइम, अगेन हमें इसको potential energy वाला फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, एम जी एच। और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हम एम का वैल्यू निकालने की कोशिश कर रहे हैं। देखो power is equal to M G H on T. मुझे एम का वैल्यू चाहिए, ध्यान से समझना। ये पावर एज इट इज है, ये टाइम जो इधर है डिवाइड में उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में चला जाएगा, पी टी अपॉन ये जो जी एच एम के साथ मल्टीप्लाई में वो डिवाइड में चला जाएगा, तो P T upon G H ये मेरा फॉर्मूला निकलेगा, P T upon G H. तो देखो M is equal to P T upon G H ये मिल गया एडजस्ट करके, ठीक है। अब पी का वैल्यू कितना है 2000, टी का वैल्यू है 60 सेकेंड, जी का वैल्यू है 9.8 और हाइट का वैल्यू है 10। कुछ नहीं बेटा, एक जीरो कट एक जीरो कट, ठीक है। बचे खुचे को मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई कर लेना। तो ये देखो ना सिक्स टू जा ट्वेल्व, कितने जीरो है, दो जीरो यहाँ का एक जीरो यहाँ का, तो ये देखो कितना हो गया आपका लगभग ये आ गया। और ये इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लिया, मतलब सिंपल। अभी इधर हमने क्या किया, इसको इससे मल्टीप्लाई किया 98 आ गया, ये तीन जीरो और एक जीरो, ये चार जीरो और सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ये कर लिया हमने, ठीक है। तो ट्वेल्व देखो ये क्या है यार, ये एक लाख बीस हज़ार डिवाइड बाई नाइन्टी एट, और ये आपका अगर डिवाइड करोगे तो आंसर ये आ जाएगा, ठीक है, one two two four point five K G, this is your answer. इसको ब्रैकेट में डाल लो। तो एक्सरसाइज का एक और एग्जांपल है, ये भी बहुत प्यारा सा एग्जांपल है, ये भी मैं करा देता हूँ आपको। ये क्वेश्चन कह रहा है कि अगर 1200 वैट का इलेक्ट्रिक आयरन को यूज किया जा रहा है डेली 30 मिनट तक, अब डेली की बात हो रही है, मिनट की बात हो रही है, यहाँ पे हम 30 मिनट मतलब मैं आधा घंटा कंसीडर कर सकता हूँ क्या? तो यहाँ पे आपको ये भी समझ में आना चाहिए कि इसको मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा किलो वैट में, ठीक है। ये कैसे समझेगा आपको, ये आपको बस प्रैक्टिस से समझ में आएगा, ठीक है। बाकी आप कैसे भी आंसर निकालो, प्रैक्टिस से ये ज़्यादा एक्यूरेट निकलेगा। तो यहाँ पे देखो कितना इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होगा in the month of April. April के महीने में 30 दिन होता है, ये आपको पता होना चाहिए। कह रहा है कि अगर 1200 वैट का एक इलेक्ट्रिक आयरन है, पावर दिया हुआ है, डेली 30 मिनट यूज करते हो, दिन में आधा घंटा यूज करते हो, तो कितना इलेक्ट्रिक energy कंज्यूम होगा अप्रैल के महीने में। देखो भाई पावर आपको दिया हुआ है, इसको कन्वर्ट कर लो किलो वैट में, डिवाइड करना पड़ेगा 1000 से आपको, फिर ये आपका 1.2 किलो वैट आ गया। डेली 30 मिनट 30 दिन तक यूज करना मतलब टोटल कितने घंटे यूज करना भैया, zero point five hour into thirty, क्योंकि अगर मैं इसको घंटे में कन्वर्ट करूंगा तो वो क्या हो जाएगा, आधा घंटा हो जाएगा ना। अगर मैं इसको घंटे में 30 मिनट मतलब आधा घंटा, तो आधा मतलब वो 0.5, तो ये आंसर आ जाएगा हमारा। इसका फाइनल आंसर क्या आएगा, 15 घंटा। अगर 30 दिन तक डेली आधा घंटा यूज करोगे, कॉमन सेंस लगाओ ना यार, 15 घंटा होगा, सही बात है कि नहीं। तो आगे बढ़ते हैं, अब energy कंज्यूम्ड हमें निकालना है, power into time is the formula. तो energy consume is equal to power into time. Power हमारा क्या था 1.2, टाइम हमारा था 15 घंटा, आंसर आ गया 18 यूनिट। अब आप इसको 18 यूनिट लिखो या फिर आप यहाँ पे 18 किलो वैट आवर लिखो, ये भी चलेगा। लेकिन आपका जो घर का बिजली बिल है वो यूनिट्स में आता है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे यूनिट्स में आंसर लिखा है, समझे। बाकी आप ये भी लिख सकते हो कि 18 किलो वैट, सॉरी।
यहाँ पे आप ये भी लिख सकते हो अठारह किलो वैट आवर। और इस क्वेश्चन में हमने क्यों किलो वैट में कन्वर्ट किया इसको आप इस तरीके से भी समझ सकते हो, क्योंकि हमें energy कंज्यूम पूरे महीने का पूछ रहा है, एक बड़े स्तर पे पूछ रहा है, तो ऐसे क्वेश्चन में हमेशा किलो वैट में कन्वर्ट करना। आखिरी क्वेश्चन है आपका 25 नंबर का क्वेश्चन, एक किलो वैट आवर मतलब कितना जूल, ये मैंने आपको सिखाया था, आपको नीचे कमेंट में आंसर बताना है। और यहाँ पे हमारा पूरा चैप्टर होता है खत्म। अगर आपने ये पूरा चैप्टर देखा है तो बहुत अच्छी बात है, आपको समझ आया नहीं आया ये आप बताना। साथ ही साथ आपने 25 क्वेश्चन को आंसर किया होगा तो ठीक, नहीं तो वीडियो को पीछे लेके जरूर आंसर करना एंड अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो को शेयर करना, that is very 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 important. आप हमारा फाउंडेशन बैच या फिर विक्ट्री बैच, कोई भी बैच अगर ज्वाइन करोगे that will be really helpful. उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, check out the links in the description. अगला चैप्टर जो मैं डालने वाला वो है energy flow in ecosystem, बहुत जल्द डाल दूंगा, आप लोग मन लगा के पढ़िएगा। Happy learning my dear super learners, love you all, do share this video and subscribe to the channel.